राजेश सर एक बार चेक कर लो, आवाज अब आ रही है। राजेश सर एक बार चेक कर लो, आवाज अब आ रही है। अच्छा, एक बार सारे के सारे स्टूडेंट्स को जुड़ जाने देते हैं, मतलब लोगों, लोग लटकाते होंगे ना नींबू मिर्ची, यहाँ तो नींबू की हालत इतनी खराब है ऑलरेडी, नींबू मिर्ची तो क्या ही लटकाएँगे। एक बार सारे के सारे जो है वो ज्वाइन कर जाइए। ये, ये कुछ टाइमिंग, मतलब किस्मत खराब होना ऐसे खराब होती है कि भाई हाथ धो के पीछे पड़ जाती है वो। जब आप कुछ करने की नया ठानो तो सारी कायनात ये कोशिश करती है कि आपका ना हो ना पाए कुछ ढंग से। तो एक बार तो ये बता दीजिए कि अब मेरी आवाज़ जो है वो क्लियर आ रही है, अब आ रही है? छह बजे आपकी साइंस की क्लास जो है वो एज इट इज होती रहेगी, उसके लिए कोई आपको मना नहीं किया गया है। बस ग्रुप डी का जो पेपर है वो आपका मैं अभी करा रही हूँ, जिसका टाइम जो है वो मैं चेंज कर दूँगी। छह बजे साइंस की क्लास है, साइंस की ही होती रहेगी। और ग्रुप डी का टेस्ट कराने में आपको दो फायदे होने वाले हैं। एक तो आपको 25 क्वेश्चन साइंस के मिलते रहेंगे, ठीक है। ग्रुप डी के पेपर में तो आपके 20-25 साइंस के क्वेश्चन आती हैं, 20 टू 25 साइंस के क्वेश्चन भी आते हैं, साथ में जीके के क्वेश्चन भी आते हैं। तो आई होप जब आप ये, ये वाला टेस्ट आज करोगे ना तो आपको ये जान के अच्छा लगेगा कि भाई हमारी साइंस भी हो रही है और साथ में हमारा जो जीके वाला पोर्शन है ना वो भी अच्छा हो रहा है। तो अभी आवाज़ ओके है, अभी आवाज़ में अगर कोई दिक्कत नहीं है तो फटाफट इसको शेयर कर दीजिए। यहाँ पे नोटिफिकेशन मैंने आपका शेयर कर दिया है, तो बाकी सारे बच्चे भी एक बार न, जो ग्रुप है ना मैंने उस पर शेयर कर दिया है, उस पर एक बार आप लोग भी शेयर कर दीजिए, अपने अपने लेवल पे अपनी अपनी जगह पे शेयर कर दीजिए ताकि चीज़ें आपकी आ जाए। एक बार सारे बच्चे बता दीजिए कि अब आवाज सही है, कोई दिक्कत तो नहीं है ना? नोटिफिकेशन मैंने दो, अब हो गया ना। ऐसे होता है कि जब ये वाली चीजें होती है ना थोड़ा सा पेशेंस कर लिया करो, क्लास बंद कर जानी पड़ती है जब आप बोलते हो कि कुछ नहीं है कुछ नहीं है, जबकि मैं क्वेश्चन कराती हूँ और आप सीधा आंसर देते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं आती। लेकिन वही है ना, साउंड नहीं है, कम है, ये है वो है, उसके चक्कर में क्लास बंद करनी पड़ती है। कभी कभार ऐसे होता है क्लास चलते चलते टेक्निकल टीम जो है ना वो ठीक कर देती है इसको, आ जाती है आवाज, अब आधे घंटे में चलिए ठीक है, अभी तो चीजें कोई दिक्कत नहीं है, अभी यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है ना, अब स्टार्ट करें और जल्दी जल्दी स्टार्ट करें। देखिए क्योंकि ऑलरेडी टाइम खत्म हो चुका है, तो आप आज मैं सिर्फ स्पेशल क्वेश्चन जो है ना उनको ही शेयर करूँगी या उनकी ही एक्सप्लेनेशन करूँगी, बाकी सबके आंसर जो है वो हम फटाफट कर लेंगे। अच्छा, जो चीज मैं समझा रही थी ना वो ये समझा रही थी कि आपकी जो ये वाला सेक्शन है ना मतलब आपका एक लाइव टेस्ट जो है वो 30 अप्रैल को होने वाला है, सुबह 10 बजे से लेके अगले दिन तक, यानी कि एक तारीख तक। तो वो 12 से 24 घंटे तक वो टेस्ट जो है वो लाइव रहेगा और जब उसके 24 आवर्स कंप्लीट हो जाएंगे तब उसका रिजल्ट जो है वो आपका दिखाया जाएगा। हाल फिलहाल अभी जो टेस्ट आ रहे हैं ना उसमें यमन चौहान है ना, यमन चौहान नाम के विद्यार्थी के द्वारा बहुत ही अच्छा स्कोर किया जा रहा है। और अभी देखो आपको ऐसा लगता है ना कि टेस्ट वगैरह पे ट्रैक नहीं रखा जा रहा है, टेस्ट वगैरह पे पूरा ट्रैक रखा जा रहा है। और आपको मैं यहाँ पे बता देती हूँ कि अभी हाल ही फिलहाल शायद आज या कल में कोई टेस्ट हुआ है, उसमें यमन चौहान नंबर वन पे है 98.2 मार्क्स के साथ। तो बाकी सारे बच्चे टेस्ट दे दीजिए। अच्छा, आप में से कई लोग को ये प्रॉब्लम थी कि भाई हमको ना सफिशिएंट जो कंटेंट है वो नहीं दिया जा रहा है, तो मैं आपको बता दूं एनटीपीसी में 20 मॉक टेस्ट हैं, आरआरबी एनटीपीसी के जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं उसके पास आपके 10 मॉक टेस्ट हैं। एनटीपीसी ntpc cbt 2 के लिए आपके सेक्शनल टेस्ट हैं 54 यहाँ पे, आरआरबी एनटीपीसी के 900 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के तीन सेक्शंस अपडेट हो चुके हैं और RRB NTPC CBT two general intelligence के बहत्तर सेक्शंस जो हैं वो अपडेट हो चुके हैं। तो ये सारा आपका जब ऑनलाइन टेस्ट सीरीज पे आप जाते हो तब के लिए आज का पेपर आपका नाइन्थ अक्टूबर 2018 क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पे बता दीजिए। In a molecule of water hydrogen and oxygen are present in the ratio of, बताइए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन किस रेशियो में आपका मॉलिक्यूल अवेलेबल होता है। बोर्ड की विजिबिलिटी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, पॉइंट नंबर वन। दूसरा पॉइंट, साउंड में कहीं कोई दिक्कत नहीं आ रहा है, ठीक है। तीसरा पॉइंट जो मैं बोल रही हूँ उसको आप समझ पा रहे हैं। चौथा पॉइंट, टाइम जो है वो साढ़े छह से साढ़े सात कर लेंगे। चलिए आंसर दीजिए और बताइए। In a molecule of water, please करके ना डोंट कॉपी पेस्ट, मैं आर के में आपकी प्रॉब्लम समझ चुकी हूँ, लेकिन उसके लिए अपन कुछ नहीं कर सकते ना, जो सिटी आपको दी गई है आपको वहीं पे पेपर जो है वो देने जाना पड़ेगा। In molecule of water hydrogen and oxygen are present in the ratio, पानी के एक अणु में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन H और O जो है वो किस अनुपात में मौजूद यहाँ पे रहता है। तो रेशियो क्या रहता है भाई, आपको क्या लिखा हुआ है, molecule of water hydrogen and oxygen का रेशियो आपको बताना है। तो आपसे ना यहाँ पे उनके मॉलिक्यूलर मास का रेशियो नहीं पूछ रहे हैं, राइट, मॉलिक्यूलर मास का रेशियो नहीं पूछा जा रहा है, आपको एटम्स का जो नंबर है वो पूछा जा रहा है। तो हाइड्रोजन आपका वाटर में क्या बनाता, वाटर के अंदर हाइड्रोजन H2O formula के साथ टू इज टू वन का यहाँ पे रेशियो जो है वो बनता है, ठीक है। इस तरीके से दो हाइड्रोजन के आपके एटम होते हैं और एक जो है वो ऑक्सीजन का एटम होता है जो लगा रहता है, तो H2O करके लिखा जाता है two is to one. Who launched the Financial Literacy Week in June 2018 across the country with customer protection as the main theme? मुख्य विषय के रूप में ग्राहक सुरक्षा के साथ जून 2018 में देश भर में वित्तीय साक्षरता सप्ताह का शुभ शुभारंभ किसके द्वारा किया गया था? कुछ ऐसे क्वेश्चन जो करंट अफेयर के आपके अभी भी रिपीट हो सकते हैं उनको उठा लिया है, लेकिन कुछ ऐसे करंट अफेयर जो आपके दोबारा रिपीट नहीं होंगे उनको चेंज कर दिया गया है, ठीक है। चलिए बताइए, Exam तो आपको देने जाना पड़ेगा ना। मैं बताऊं, मैं क्या चलूं आपके साथ आंध्र प्रदेश, कहाँ पे है आपका सेंटर? इसके लिए देखो हम कुछ नहीं कर सकते, इसके लिए कोई भी कुछ नहीं कर सकता। आपको एग्जाम की जो डेट दी है वो तो आपको करना पड़ेगा। आंध्र प्रदेश है, अब क्या ही कर रहे हैं हम, चले तुम्हारे साथ आंध्र प्रदेश है, पेपर दिला के लाए तुम्हारा है, लेके जाओ बढ़िया, घर वालों को लेके जाओ आंध्र प्रदेश, किसी को लेके जाओ बढ़िया, जो है पेपर के बहाने एटलीस्ट किसी सिटी में जाके घूम आओगे। और बताओ क्या करना है। फाइनेंशियल लिटरेसी वीक 2018 का किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? Reserve bank of India, RBI करके याद रखिए, आरबीआई। 1934 एक्ट से आरबीआई जो है उसको बनाया गया था। Who is the first female Indian grand master chess? शतरंज में भारत की पहली महिला भारतीय ग्रैंड मास्टर जो है वो कौन है? ये क्या हो रहा है, डबल आवाज आ रही है क्या? ये क्या चल रहा है? सिंगल ही आवाज आ रही है ना आपको मेरी, दो दो आवाज तो नहीं आ रही? अरे मुझे लगा क्या ही चल रहा है। Who is the first female Indian grand master in the chess? जल्दी जल्दी बताओ भाई, ये क्वेश्चन आपको पंद्रह मिनट में कंप्लीट करना चाहिए था एग्जाम में। एस विजया लक्ष्मी करके याद रखें, एस विजया लक्ष्मी, ठीक है। The kinetic energy of an object increase with, किसी भी वस्तु की गतिज ऊर्जा इसके साथ बढ़ती है, किस चीज के साथ बढ़ती है? नहीं, मेरे ही लैपटॉप पे दो दो जगह खुला हुआ है यूट्यूब, है ना, दोनों जगह अलग अलग आवाज आ रही है। मुझे लगा आप लोग को डबल आवाज जो है ना वो आ रही है। क्वेश्चन का लेवल अगर आपको हाई चाहिए ना तो आप टेंशन नहीं लो। क्वेश्चन का लेवल एक दिन हाई कराया था, सारे बच्चे जो है वो दिक्कत हो गए यहाँ पे, सब बच्चों को दिक्कत आ गई। The kinetic energy of an object increase with, अगर आपको किसी भी चीज की काइनेटिक एनर्जी लगे कि पहले x थी अब टू एक्स हो गई है, तो मेन उसमें क्या चीज बढ़ना चाहिए, आपकी वेलोसिटी जो है वो बढ़ना चाहिए, वेग इंक्रीज होना चाहिए, ठीक है। तो आपका फॉर्मूला काइनेटिक एनर्जी का क्या होता है, kinetic energy is equal to half M V square. क्या होता है, half M V square, right. जैसे साइकिलिंग है, कोई भी जहां पे भी चीज के अंदर वेलोसिटी आ जाती है ना, उसी में आपकी काइनेटिक एनर्जी यानी कि गतिज ऊर्जा जो है ना वो लगना शुरू हो जाती है, ठीक है, गतिज ऊर्जा। तो यहाँ पे साइकिलिंग कर रहे हैं, विंड मिल जो है वो रोटेट कर रहा है, एरोप्लेन जो है उड़ रहा है, गाड़ी जो है वो मूव कर रही है, आप स्केटिंग बोर्ड्स पे जाके चल रहे हो। देखिए, चलता हुआ बंदूक की गोली, उड़ता हुआ तीर, बहता हुआ पानी, ये सारे काइनेटिक एनर्जी के एग्जाम्पल होते हैं। और वेलोसिटी करके याद रखिएगा, वेलोसिटी जो है वो क्या होनी चाहिए अपनी, चेंज होगी अगर काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। Which of the following sports is Jasveer Singh related to? Jasveer Singh की निम्नलिखित में से किस खेल से जसवीर सिंह जी जो है वो सम, संबंधित हैं, बताइए।
पंद्रह बीस मिनट के अंदर सारे क्वेश्चन जो है ना वो करा दो। आईसीआर का पेपर मैं आपको करा दूं, पहले आप ग्रुप डी के पेपर तो करो। पेपरों की टेंशन नहीं है, पेपरों की आपके पास कमी नहीं है, लेवल हर एक का है। पर मैं चाह रही हूं कि ntpc cbt 2 का और ग्रुप डी का एक एक पेपर ना एटलीस्ट आप मेरे साथ करो, ताकि आपको ना लेवल का पता लगे। हालांकि मैंने आपको ये वाली भी बात बोली है कि लेवल जो है वो आपका प्लस ही होगा। बताइए, जसवीर सिंह जो है वो कौन से खेल से संबंधित है? जसवीर सिंह कौन से खेल से संबंधित है? तो कबड्डी करके याद रख लें, कबड्डी है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए आपकी स्क्रीन पे, which of the following languages also known as Magadhi is a language spoken in the Bihar Jharkhand region of eastern India. तो भारत के अंदर जो मगध भाषा बोली जाती है वो आपके बिहार और झारखंड वाले क्षेत्र में किस नाम से जानी जाती है? टाइटल में साइंटिस्ट नहीं है, मैं हूं साइंटिस्ट। टाइटल में खाली साइंटिस्ट ऐसी नहीं लिखवाया, मैं हूं साइंटिस्ट, है ना। चलिए बताइए, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा जिसे मगधी भाषा के नाम से जाना जाता है वो आपकी इस पूरे एरिया में, झारखंड वाले एरिया में किस नाम से जानी जाती है? भोजपुरी नहीं बोलते हैं इसमें, याद रखिए भोजपुरी नहीं बोला जाता है। आप याद रखिए मगही, क्या नाम से जानेंगे? मगही नाम से जाना जाता है। इंद्रजीत बहुत बढ़िया, मगही के नाम से जानते हैं। Who has been appointed as the ambassador of India to plurinational state of Bolivia. अब इस क्वेश्चन को ना हमने चेंज नहीं किया है क्योंकि बोलीविया के जो एम्बेसडर 2017 में बनाए गए थे वही नहीं, सॉरी 2018 में बनाए गए थे, आज भी आपके ना वही हैं बोलीविया के आपके एम्बेसडर। इसलिए ये क्वेश्चन जो है ना वो मैंने बिल्कुल भी चेंज यहाँ पे नहीं किया है। तो एक बार जल्दी से बता दीजिए। और मेरे ख्याल अब जो है वो आपको ना तो साउंड की कोई प्रॉब्लम है ना वीडियो की कोई प्रॉब्लम है, आवाज भी चकाचक एकदम आ रही है, है ना, और आपका वीडियो भी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। ग्रीन बोर्ड क्या है, हालांकि ये लाइट ग्रीन है तो इसमें हो सकता है थोड़ा दिक्कत हो, लेकिन क्वेश्चन जो है वो क्लियरली विजिबल होगा। बोलीविया की कैपिटल भी मेरे साथ एक बार सारे के सारे बच्चे लिख दीजिए। बोलीविया की कैपिटल जो है वो क्या है? बोलीविया की राजधानी जो है वो आपकी कौन सी है? बोलीविया की राजधानी क्या है? कोई बात नहीं, देखिए लिए आप लोगों के लिए एनटीपीसी वाले टेस्ट सीरीज में इसीलिए सेक्शनल टेस्ट जो है वो डाले गए हैं ताकि आप अलग-अलग अपना चेक कर लो कि भाई अगर मैं जीके करता हूँ तो कितना परसेंटेज मेरा मार्क्स आता है, मैथ्स करता हूँ तो कितना आता है, रीजनिंग करता हूँ तो कितना आता है। तो इन तीनों टेस्ट को अलग-अलग करने से आपको ये पता लग जाएगा कि सबसे कम परसेंटेज जो है ना वो आपकी किस चीज में आ रही है, और जिस सब्जेक्ट में आपकी सबसे कम परसेंटेज आ रही है उसको दे, देना शुरू कर दो। हालांकि टेस्ट में बहुत सारे बच्चों के बहुत ही अच्छे नंबर हैं, 90 के ऊपर कई सारे बच्चे हैं, लिस्ट आई है मेरे पास, तो एक बार वो लिस्ट भी मैं ध्यान से देख लूंगी और कहाँ पे दिक्कत आती है ना वो भी देख लूंगी। बताइए, who has been appointed as the brand ambassador, तो आपको क्या लिखना है, एम सुब्बा रायडू, ठीक है, M Subba Rayudu. Mehbooba Mufti, the ex chief minister of Jammu Kashmir, belongs to which Indian political party? 2018 की जब हम बात कर रहे हैं तो महबूबा मुफ्ती मुफ्ती की जो पार्टी है उसके द्वारा कई सारे जम्मू कश्मीर के अंदर एजिटेशन किए गए थे और सरकार के खिलाफ जो है ना वो आंदोलन किए गए थे। ये क्वेश्चन इसलिए भी पूछा था। दूसरा चीज ये है कि जम्मू कश्मीर में 370 जो धारा थी ये 2018 के आसपास जो है वो बहुत ज्यादा डिक्लेयर की जा रही थी कि इसको हटाया जाएगा, पूरा का पूरा प्रोपेगेंडा चल रहा था। तो यहाँ पे अपोजिशन करने के लिए ये जो है ना वो आपकी मौजूद थी। तो महबूबा मुफ्ती सैयद जो है ना ये जम्मू कश्मीर की किस एग्जैक्टली पार्टी को बिलोंग करती हैं, जिनसे रिलेटेड काफी सारे आपके जो आ, आई भी थी ना चीजें यहाँ पे, कौन सी पार्टी है इनकी? वन बताइए जरा, महबूबा मुफ्ती सैयद जो है वो कहाँ की चीफ मिनिस्टर थी, मतलब कौन सी पार्टी को बिलोंग करती हैं? तो Jammu and Kashmir people democratic front के नाम से इसको जाना जाता है, जेकेपीडीपी, ठीक है, पीडीपी पार्टी के नाम से भी कभी कभी जानते हैं इसको, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के नाम से। The language used in Upanishad, उपनिषदों में आपकी कौन सी भाषा जो है वो लिखी गई है? उपनिषदों में लिखी जाने वाली भाषा आ, कौन सी है? पाली, ब्राह्मी, संस्कृत या प्राकृत? कौन सी भाषा? हाँ जी बिल्कुल, 31 अक्टूबर 2019 जो है वो आपकी जम्मू कश्मीर को 370 हटा के अलग कर देती है, यूटी बना देती है। तो इसी के चलते आपको जम्मू कश्मीर की सारी पार्टीज और जो जो चीजें हुई थी उनके बारे में ध्यान देना पड़ेगा। उपनिषदों में जो आपकी प्रयुक्त भाषा है वो कौन सी इस्तेमाल की जाती है? तो भाई उपनिषद जो हैं वो सारे के सारे संस्कृत भाषा में लिखे हुए हैं। आपके जितने भी वेद हैं या जितने भी आपके उपनिषद हैं वो सारे के सारे मैक्सिमम संस्कृत भाषा में। इनमें से कौन सा सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है? इनमें से कौन सा सैचुरेटेड यानी कि संतृप्त हाइड्रोकार्बन संतृप्त हाइड्रोकार्बन के रूप में जाना जाता है? बताइए जरा, सैचुरेटेड किसको बोलते हैं? मैं हिंट दूं तो आप आंसर दे दोगे। हिंट दें यहाँ पे, हिंट आपका ये है कि आपका जो सैचुरेटेड है वो आपके सिंगल बॉन्ड के लिए बोला जाता है। अब आप बता दीजिए कि सिंगल बॉन्ड जो है वो यहाँ पे कौन से होंगे। मैं यहाँ पे लिख दे रही हूँ, इस चीज को याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सैचुरेटेड वर्ड जो है वो एकल बंध जिसे कहते हैं या सिंगल बॉन्ड जो बोला जाता है उसके लिए लिखा जाता है। तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन इसमें से कौन सा होगा जो सिंगल बॉन्ड को रिप्रेजेंट कर रहा होगा? सिंगल बॉन्ड को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है? इथेन जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है। Who is popularly known as India's first female blade runner? Runner Bharat की पहली महिला ब्लेड रनर के रूप में किसे जाना जाता है? ब्लेड रनर बोला जाता है ना किसी को, किसको बोलते हैं? First blade runner. Blade runner क्या स्पेलिंग जो है वो आपकी यही वाली है, जो ब्लेड आप यूज करते हो वही वाली ब्लेड रनर की बात हो रही है यहाँ पे। बोलीविया की राजधानी नहीं लिखा था ना कोई, सुक्रे करके याद रखिएगा, मैंने पूछा था शायद बोलीविया की राजधानी। 1986 को पैरा एथलेटिक्स के नाम से इनको जाना जाता है। पैरा एथलेटिक्स में she has represented herself. Blade runner क्या होते हैं? जिनके घुटने के नीचे के पैर नहीं होते हैं और इस तरीके का जो एक जो आयरन लोहा होता है ना, मतलब लोहा तो नहीं रहता है, टाइटेनियम वगैरह जो होती है वो थोड़ी सी आपकी मिक्स कराई जाती है यहाँ पे, तो टाइटेनियम को मिक्स करके आपका किया जाता है। किरण कन्नौजिया करके याद रखेंगे आप लोग, किरण कन्नौजिया भारत की पहली फीमेल ब्लेड ब्लेड रनर, और पैर नहीं है तो पैरा एथलेटिक्स में ही अपने आप को रिप्रेजेंट करेंगी। हैदराबाद एयरटेल मैराथन हुआ था 2014 में, तो she was selected there और उसको वर्ल्ड लेवल पे रिप्रेजेंट भी किया था। यूनाइटेड नेशन और नीति आयोग के द्वारा वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया 2017 में एक अवार्ड पेश किया गया था, जिसमें किरण कन्नौजिया जो है ना, इनको यहाँ पे आ, पहला प्राइज जो है वो मिला था। ठीक है। An object of mass 15 kg is moving with a uniform velocity of 2 meter per second. What is the kinetic energy possessed by the object? 15 kilo द्रव्यमान की कोई वस्तु 2 मीटर पर सेकंड के एक समान वेग से गति कर रही है, वस्तु के पास गतिज ऊर्जा जो है वो कितनी होगी बताइए। देखिए आप किरण कन्नौजिया ओलंपिक से रिलेटेड स्प्रिंग नहीं होता है, जैसे पैर जो है वो घुटने तक ही है, मतलब कहते हैं ना जिनके हौसलों में उड़ान होती है ना उनके पास किसी भी तरीके की कोई बहाना नहीं होता है। तो नीचे की तरफ जो है वो बेल्ट जो है लगाई जाती है, जो कि आयरन बेल्ट होती है, जिसमें थोड़ा सा टाइटेनियम ऐड किया जाता है, तो उन्हीं से ही भागा जाता है, है ना। जल्दी बताइए काइनेटिक एनर्जी कितना रहेगा? आपके पास फॉर्मूला कितना होता है? हाफ एम बी स्क्वायर जो है वो फॉर्मूला होता है। आपको मास 15 केजी दिया है, कुछ तो चेंज नहीं करना क्योंकि 15 केजी केजी में ही रहेगा। मीटर पर सेकंड आपको वेलोसिटी दी है जो वही होती है, उसमें भी आपको चेंज नहीं करना। स्क्वायर है तो आप स्क्वायर लगा देंगे, अपॉन में टू लगा देंगे, मल्टी इसको काट देंगे, पंद्रह दूनी तीस हो जाएगा, थर्टी जूल जो है वो आपका करेक्ट आंसर आएगा। ठीक है, थर्टी जूल करेक्ट आंसर। अच्छा, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन हो गया, एक बार आंसर दीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन दो निकायों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल पे लागू होता है? आप ये बताइए कि ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो दो बॉडीज के बीच में जो लगता है वो न्यूट्रल होता होता है क्या, उदासीन होता है?
ग्रेविटेशनल फोर्स दो वस्तुओं के बीच में रिपल्सिव भी होता है या अट्रैक्टिव भी हो सकता है, यानी कि विकर्षण और आकर्षण दोनों चीजें हो सकती हैं। दो बॉडीज के बीच में हमेशा अट्रैक्टिव ही होगा या हमेशा रिपल्सिव ही होगा। ये आपके इसके लिए क्या चीज इस्तेमाल की जाती है, ग्रेविटेशनल फोर्स के लिए कौन सी स्टेटमेंट इस्तेमाल की जाएगी? आपकी पूरी स्क्रीन पे क्वेश्चन है, जरा आंसर कर दीजिए। देखिए यहाँ पे टू बॉडीज और ग्रेविटेशनल फोर्स की जब भी हम बात करेंगे ना, आप लोग याद रखो कि हमेशा अट्रैक्टिव होता है, है ना। अब ये ग्रेविटेशनल फोर्स है क्या? ग्रेविटेशनल फोर्स इस पृथ्वी के ऊपर लगने वाला किसी भी दो वस्तुओं के ऊपर एक समान बल कहा जाता है, यानी कि irrespective of the body size. जो सेब है वो धरती के ऊपर सेब जो है वो उतना ही फोर्स लगाएगा जितना वो किसी सैटेलाइट पे लगा रहा है। तो अगर आपके पास कोई भी दो ऑब्जेक्ट जो है वो अवेलेबल हैं, जिनको मैंने एम वन या एम टू जो है वो करके मार्क किया है, तो इनके बीच की जो दूरी है आर और इनके इनका जो द्रव्यमान है वो हमारे पास एक फॉर्मूला बनाता है F is equal to capital G M one into M two upon में आर स्क्वायर, जहाँ पे आर स्क्वायर जो है वो उसकी दूरी कहा जाता है और एम वन एम टू जो है वो उसके मासेस कहा जाता है। तो product of masses and the square root is inversely proportional, distance square root जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। जैसे मैंने बताया कि इररिस्पेक्ट ऑफ मासेस है, यानी कि पृथ्वी या फिर आपका चाहे आप सूरज ले लीजिए, आप पृथ्वी ले लीजिए या ले लीजिए अपना चांद, है ना, ये तीनों के तीनों आपके ग्रेविटी के अंदर लोकेटेड है। ये कुछ इमेजिनरी लाइंस हैं जो आपको दिखाई दे रही होंगी, जो हमको आइडियली दिखाई नहीं देती, लेकिन इस तरीके की इमेजिनरी फोर्सेस जो है वो मौजूद होते हैं। तो पृथ्वी और चांद के बीच में आपके पास ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो मौजूद है। इसी चीज से हमारे पास जो है ना वो हम कैलकुलेशन भी निकालते हैं, यानी कि अगर मुझे पृथ्वी और चांद के बीच की दूरी कैलकुलेट करनी है तो मुझे ग्रेविटेशनल फोर्स जो है ना उसी को इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो ये फोर्स कभी भी विकर्षित नहीं होते हैं, मतलब ऐसा नहीं होता है कि भाई एक दूसरे को दूर फेंक देंगे, नहीं, दे आर ऑलवेज अट्रैक्टिव, लेकिन हमेशा एक फॉर्मूले के बीच में अपने एक दूरी बना के रखते हैं जिससे दोनों चीजें जो है ना वो आपकी मोशन में रह सकती हैं, ठीक है। A dash material glows with a special color depending on the nature of uh, gas. एक ये पदार्थ जो है वो गैस की प्रकृति के आधार पे एक विशेष रंग के साथ uh, आपका चमकता है। बताइए, नहीं, आज क्लासेस, आज क्लास बंद करके दोबारा स्टार्ट करनी पड़ी, इसलिए थोड़ा सा दिक्कत हो गया। और बीच में अपना दो तीन दिन जो है वो इसी बोर्ड के चक्कर में क्लास लगी भी नहीं, इसीलिए थोड़ा दिक्कत हो गई। कोई नहीं, एक दो क्लासेस में सब लोग लाइन पे आ जाएंगे ना क्लास में। कौन सी चीज जो है वो आपकी स्पेशल कलर के साथ चमकती है, तो आप क्या लिखेंगे? प्लाज्मा। लेवल इजी है, लेवल को बढ़ाना है अपने को इसी क्लास के अंदर, लेकिन पहले वाला पता होना चाहिए। Name the path breaking comprehensive digital product of SBI which was developed using the world latest te-, uh, digital technology. तो SBI के द्वारा पहले 2018 में ही इसको लॉन्च किया गया था और बड़े प्लेटफॉर्म पे लॉन्च किया गया था काफी। इसकी एक ऐप बनाई गई थी, अभी ऐप जो है वो काफी सॉर्ट आउट है और आप चीजें जो है वो बढ़िया से यहाँ पे कर सकते हैं। योनो करके बोला जाता है इसको, यू ओनली नीड वन। तो, अ, जो SBI की ऐप है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा क्रिएट की गई है वो आपकी बोली जाती है यू ओनली नीड वन। इनमें से कौन सी डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं है? चाइना, यूएसए, इंडिया या श्रीलंका। निम्नलिखित में से कौन सा एक लोकतांत्रिक, लोकतांत्रिक देश के रूप में नहीं जाना जाता है? तो बताइए, not, not a democratic country को यहाँ पे कोई, यहाँ पे डेमोक्रेटिक कंट्री जो है वो नहीं है, कौन सी है? कोई दिक्कत नहीं है ना, ना तो वॉइस का, ना ऑडियो का, ना वो, वो वीडियो का कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, आप बस पढ़ो आराम से। ये पूरा पूरा दिन मेरा ऑफिस से हटके ना इसी सेटअप पे जा रहा है। ऑफिस का मेरा पूरा जो है ना आज दिन भर का ऑफिस का मेरा आपका सेटअप कराने में ही गया है चीजें। चाइना लिख दें, चाइना जो है वो आपकी डेमोक्रेटिक नहीं, कम्युनिस्ट गवर्नमेंट जो है वो वहां पे आती है, तो सिंगल पार्टी ओन करके इसको बोला जाता है। है specialised tissue for conduction of water. बताइए डैश में पानी के संचालन के लिए विशेष ऊतक जो है वो मौजूद होते हैं। इनमें से ऐसी चारों में से कौन सी ऐसी आपको ऑप्शन नजर आ रही है जिसके पास पानी के संचालन के लिए विशेष ऊतक जो है वो मौजूद होते हैं? बताइए किसके लिए बात कर रहे हैं? पानी के संचालन के लिए इनमें से किसके पास जो है ना वो आपकी आ, आ, एक स्पेशल टिश्यूज जो है वो मौजूद होते हैं। स्पेशल टिश्यूज भाई थैलोफाइटा कैसे हो जाएगा? थैलोफाइटा तो किसको बोलते हैं हम? फंगस को बोलते हैं ना। थैलोफाइटा आपकी, चलो फंगस भी हटा देते हैं यहाँ से। थैलोफाइटा जो है, फंगस तो आपको ऑप्शन में दिया ही गया है। थैलोफाइटा वर्ड जो है वो लिखा जाता है एल्गी के लिए। अब यहाँ पे एल्गी के पास तो नहीं होते कंडक्शन ऑफ वाटर, फंगस जो है वो आपके प्लांट्स में इंक्लूड ही नहीं की जाती है, तो आपका इसके पास किसी भी तरीके का वाटर का कोई भी कंडक्शन स्पेशल, देखिए वाटर कंडक्शन के लिए आपके पास क्या अवेलेबल होना चाहिए भाई? जाइलम अवेलेबल होना चाहिए, है ना।
कंडक्शन ऑफ वाटर के लिए आपका यहाँ पे क्या है, आपका जाइलम जो है वो मौजूद होना चाहिए। तो जाइलम के नाम पे फंगस के अंदर, ब्रायोफाइटा के अंदर, आपका जिम्नोस ब्रायोफाइटा के अंदर, थैलोफाइटा के अंदर, इनके अंदर किसी भी तरीके के जाइलम जो है वो मौजूद नहीं होते, सिर्फ जिम्नोस्पर्म जो है ना उसमें मौजूद होता है, ठीक है। अमीर खुसरो ये फेमस म्यूजिशियन थे, किस मुगल दरबारी के प्रसिद्ध संगीतकार के नाम से कहा जाता है। और बहुत ही ज्यादा एक इंपॉर्टेंट न्यूज आपकी फ्लैश करी आजकल, वो न्यूज ये है कि भाई अब जो मुगलों की गुणगान है ना उनको थोड़ा बंद किया जाएगा, मतलब अपने मुंह से अपना ही गुणगान वाला कॉन्सेप्ट जो है वो आपका बंद किया जा रहा है। और जो मुगल्स हैं उनको नाइन्थ से लेके ट्वेल्थ तक की किसी भी हिस्ट्री की क्लास के अंदर उनके जो चैप्टर्स हैं उनको बंद किया जा रहा है। हाल ही फिलहाल की ये न्यूज़ है आपकी इससे रिलेटेड। तो अकबर लिख लें, इससे ज्यादा बताओ क्या इजी क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा, है ना। अकबर लिख लें, अकबर के में है क्या, मुगल एम्परर की बात हो रही है। आ, अमीर खुसरो किस मुगल सम्राट के दरबार में प्रसिद्ध जो है वो बोले जाते हैं? अकबर तो नहीं है यहाँ पे ना आंसर, बहुत ही बढ़िया, नहीं तो अकबर ही यहाँ पे अकबर से रिलेटेड आप शाहजहां औरंगजेब जहांगीर की तरह याद रखते हैं। अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में था। और आपको एक चीज याद रखनी है कि अलाउद्दीन खिलजी अमीर खुसरो की किसी भी बात पे ना गुस्सा नहीं करता था, बाकी अगर कोई भी सामने आ गया तो उसको मार मूर दिया, लेकिन अमीर खुसरो की बात पे कभी भी गुस्सा नहीं करता था। पोजीशन जो है वो क्या होगी बताइए, उसकी जो आपकी पोजीशन है ना वो यहाँ पे क्या होगी? अगर नारकोंडम आइलैंड अंडमान के अंदर लोकेटेड है तो आप जो मुख्यतम बिंदु पे खड़े हो आपकी पोजीशन जो है वो क्या होगी बताइए बताइए बताइए। कोई बात नहीं, अलाउद्दीन खिलजी के बाद ही आपकी खलजी वगैरह ये वंश है उस टाइम पे मुगल तो आ ही गए थे, कोई बात नहीं, उसका टेंशन ना लो। अब मैं क्या करूँ, पेपर में ऐसे ही लिखा था, ये तो आपका सारा पेपर से ही टाइप करवाया है। बताइए बताइए, पोजीशन आपसे पूछी जा रही है। 240 किलोमीटर पोर्ट ब्लेयर से अगर कोई चीज दूर है नारकोंडम आइलैंड, तो आपकी मुख्यतम बिंदु पे वो कहाँ पे लोकेटेड होगा, तो आप लिखोगे नॉर्थ ईस्ट, ऐसे करके लिखा हुआ है, नॉर्थ ईस्ट करके लिखें या साउथ वेस्ट लिखें या साउथ ईस्ट लिखें, क्या लिखेंगे? नॉर्थ वेस्ट लिखेंगे, नो आइडिया। अब देखो एक बार आप देख लो यहाँ पे, ये भारत की ना मुख्यतम बिंदु है, ठीक है, ये भारत का मुख्यतम बिंदु है। अगर आप यहाँ से खड़े होकर इसकी पोजीशन जो है वो देखोगे तो आपको पहले तो साउथ की तरफ जाना पड़ेगा और साउथ में हमको जाना पड़ेगा ईस्ट की तरफ। तो मुख्यतम बिंदु पूछा है तो आप साउथ ईस्ट लिखेंगे। लेकिन अगर आपसे ये पूछा जाए कि अंडमान आइलैंड जो है उससे उसकी पोजीशन कहाँ पे है, तो उससे उसकी पोजीशन नॉर्थ ईस्ट पे है। समझ गए? एक बार क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन ही नहीं समझ आ रहा था ना ये, तो अब समझ आ गया। देखिए अब अगर मैं आपसे ये पूछूं कि इस नारकोंडम आइलैंड जो कि ये यहाँ पे लोकेटेड लाल लाल आपको दिखाई दे रहे हैं, इनकी पोजीशन पूछी जा रही है, तो मुख्यतम बिंदु से इनकी पोजीशन कितनी होगी, क्या होगी, साउथ ईस्ट होगी।
लेकिन अगर अंडमान आइलैंड के हिसाब से पूछी तो ये अंडमान आइलैंड है पूरा, तो अगर मुझे अंडमान आइलैंड के हिसाब से पूछी जाएगी तो मैं क्या लिखूंगी यहाँ पे, नॉर्थ ईस्ट करके लिखूंगी, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट जो है वो आपको लिखनी पड़ेगी। तो मैं क्वेश्चन के हिसाब से नॉर्थ ईस्ट ही चूज कर लेती हूँ क्योंकि इन्होंने अंडमान के हिसाब से ही पूछी है। Monohybrid cross comprise pair of contrasting character. Monohybrid cross में डैश युग्म विपरीत वर्ण होते हैं, यानी कि आपके पास अगर मोनोहाइब्रिड क्रॉस है तो कितने कैरेक्टर्स जो हैं वो अवेलेबल होंगे, कितने कैरेक्टर्स अवेलेबल होंगे। अब यही चीज थोड़ी सी तो अजीब ही क्वेश्चन था क्योंकि लिखा ही नहीं है मुख्यतम बिंदु से होगी या अंडमान से आपको पूछ रहे हैं, तो हमें सबसे पहले तो नारकोंडम ही पता होना चाहिए कि कहाँ पे लोकेटेड है। अब इतना प्रिसाइज वॉल्केनोज जो है वो हम मार्क करके कभी लर्न करते नहीं है, सो कोई बात नहीं है ना। ये बताइए मोनोहाइब्रिड क्रॉस में आपके पास कितने कैरेक्टर्स होंगे, तो आप याद रखिए only sorry only one, only one, केवल एक जो है ना कैरेक्टर अवेलेबल होगा यहाँ पे, क्योंकि दो का तो सवाल ही नहीं होता ना। मोनो का मतलब क्या हुआ, सिंगल, एकल, तो एकल लिखा है तो ओनली वन, केवल एक की बात की जाएगी, है ना। ये बताइए आपका क्वेश्चन नंबर अगला, which of the following film won the best Indian film of the year award for the grand annual sixty sixth Filmfare award 2021। अच्छा, पेपर में ये क्वेश्चन अलग पूछा था, ये क्वेश्चन 2017 का पूछा था तो वो मैंने चेंज कर दिया क्योंकि 2017 के तो आपको ये फिल्म अवार्ड्स तो इतने पुराने लर्न नहीं करने। सिक्सटी सिक्स्थ फिल्म फेयर अवार्ड 2021 का किसने जीता है, है ना। मोनो का मतलब ही एक होता है, उसमें भी कोई कोई बच्चे जो है ना वो कुछ ना कुछ कर ही देंगे। बताइए जरा सिक्सटी सिक्स्थ फिल्म फेयर अवार्ड 2021 किसके द्वारा जीता गया था, कौन सी मूवी थी? अब देखो जरा, ये क्वेश्चन अगर मैंने आपसे 50 बार भी पूछ लिया ना तो भी आप मुझे गलत ही आंसर बताओगे। फिल्म फेयर अवार्ड में थप्पड़ करके याद रखना है, ठीक है। सिक्सटी सेवेंथ जो नेशनल अवार्ड थे उसमें छिछोरे थे, और दादा साहेब फाल्के अवार्ड जो था उसमें आपका तानाजी था। ये लर्न करना था। अभी भी थप्पड़ वाला चीजें आ रही है आप लोगों को, है थप्पड़ करके याद रखें। सिक्सटी सिक्स वाला जो है वो थप्पड़ है, सिक्सटी सेवेंथ वाला छिछोरे है, और दादा साहेब फाल्के अवार्ड आपसे पूछे जाएंगे तो वो तानाजी है। The common passage for the sperm and urine in the human male is, मानव पुरुषों में शुक्राणु और यूरिन के लिए सेम ही जो है ना वो आपका एरिया होता है, मतलब सेम ही प्लेस होता है, सेम ही ट्यूब होती है। उस ट्यूब को किस नाम से जाना जाता है? फीमेल्स में ये चीज अलग होती है, फीमेल्स में जो एग बनते हैं वो अलग होता है और यूरिन का पैसेज जो है वो अलग होता है, लेकिन कॉमन पैसेज जो है वो उसका नाम क्या होगा बस ये बता दीजिए। The common passage for the sperm and the urine in male is defined as what?
अच्छा, मतलब फिल्म की आपसे कोई वो थोड़ी पूछ रहे हैं यहाँ पे, क्रिटिक्स फिल्म आपको बकवास लगी कि नहीं लगी। मानव पुरुषों में शुक्राणु और यूरिन के लिए कॉमन पैसेज जो है वो क्या बोला जाता है, यूरेथ्रा करके लिख देंगे आप, ठीक है, urethra. Which of the following groups are called cryptogam. अच्छा, एक ऑप्शन नीचे चला गया आपका, दिखाई दे रहा है आप लोग को, एक ऑप्शन आपका नीचे चला गया है, थैलोफाइटा, टेरिडोफाइटा, मैं लिख दे रही हूँ आपका डी ऑप्शन यहाँ पे लिख दे रही हूँ, थैलोफाइटा, टेरिडोफाइटा और आपका ब्रायोफाइटा। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि क्रिप्टोगैम जो है वो किसे कहा जाता है, तो क्रिप्टोगैम हम किसको बोलते हैं, जिसके छुपे हुए बीज होते हैं, यानी कि क्रिप्टोगैम हम उनको बोलेंगे जिनके स्पोर्स, अच्छा बीज नहीं बोलेंगे, जिनके स्पोर्स जो है वो छुपे हुए होते हैं। और आ, मतलब आ, ये बड़ी गंदी सी चीज है कि आंसर भी आपका डी है जो शायद आपको ढंग से दिखाई भी नहीं दे रहा। थैलोफाइटा, टेरिडोफाइटा और ब्रायोफाइटा, आप बस ऐसे ही लर्न कर लीजिए कि जो क्रिप्टोगैम्स हैं उससे, यानी कि एल्गी आता है, लाइकेन्स आता है, आपका फंगस भी आता है, और ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा। तो एक चीज आज आपको नई यहाँ पे बायो में ना सीखने को मिल रही है कि जब भी आपको क्रिप्टोगैम्स वर्ड लिखा जाता है तो ये क्रिप्टोगैम्स वर्ड जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ आपको नहीं लर्न करना है सिर्फ उसके कॉन्टेक्स्ट में, मतलब क्रिप्टोगैम्स आप सिर्फ इसके कॉन्टेक्स्ट में नहीं लर्न करिएगा, ब्रायोफाइटा और ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, एल्गी जिसको आप शैवाल बोलते हो, फंगस जिसको आप कवक बोलते हो, यहाँ पे एल्गी, फंगस, लाइकेन्स जो एल्गी फंगस के एसोसिएशन से बनती है, आ, उसके बाद ब्रायोफाइटा हो गए और आपके हो गए टेरिडोफाइटा। तो टोटल मिला के क्रिप्टोगैम्स में आपके पास ये आ, कितनी चीजें हो गई, पांच चीजें हो गई, शैवाल, कवक, लाइकेन्स, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा, सारी चीजें जो हैं वो अवेलेबल होती हैं, राइट, ये याद रखिए यहाँ पे। Which of the following option is not true for the RBCs? निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प आरबीसीज के लिए सही नहीं है? नहीं नहीं देखो I agree कि ये चीजें आप लोगों के लिए, देखो आप लोगों के लिए मैं बता दूं इस समय सबसे इंपॉर्टेंट है वो टेस्ट लगाना एक कंबाइंड जिससे आपके एग्जाम में पूछा जाता है। हालांकि मैं साइंस ही कंटिन्यू करूंगी इसमें, उसकी आप टेंशन नहीं लो, लेकिन मैं आपको बता दूं आप लोगों के लिए अगर आपको अपना स्कोर अच्छा करना है ना तो सबसे अच्छी चीज यही है कि आप 45 CBT 2 दे रहे हैं तो 50 क्वेश्चन सेक्शनल टेस्ट भी लगाइए ताकि आपको जीके अलग से भी पूरी की पूरी रिवाइज हो जाए। आरबीसीज के कॉन्टेक्स्ट में इनकी कौन सी चीज जो है वो सही नहीं है, करा देंगे, साइंस भी करा देंगे, लेकिन मिक्स क्वेश्चन। अब आपको देखो टेंशन, आप ये बता दो मुझे कि आपको प्रॉब्लम क्यों होती है इस टेस्ट के अंदर। rrb group D का पेपर है ये, आप लोगों के हिसाब से ग्रुप डी जो है वो 25 क्वेश्चन साइंस के पूछता है। मैं भी आपको हर दिन 25 ही क्वेश्चन करा रही थी साइंस के एक्सप्लेनेशन के साथ। अब इसी क्लास में आपको 20 क्वेश्चन जो है ना वो जीके के भी मिल रहे हैं, तो कहीं दिक्कत आ रही है? कोई दिक्कत नहीं है ना। आरबीसीज के लिए कौन सा ऑप्शन ठीक यहाँ पे नहीं है, तो डी तो नहीं लिखेंगे क्योंकि भाई आरबीसीज की जो शेप है वो अमीबॉइड की तरह तो नहीं होती है। आरबीसीज की जो अपनी शेप बोली जाती है वो कैसी बोली जाती है? बाई कॉन्केव।
बाई कॉनकेव। अब ऐसे कटोरी ग्लास लर्न कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, कटोरी की तरह शेप होती है। उभयावतल इसको बोला जाता है, क्या बोला जाता है? उभयावतल। क्या बोलते हैं? उभयावतल। उभयावतल आकार बोला जाता है, बाइकॉनकेव बोला जाता है। हालांकि थोड़ा सा कटोरी के शेप में लर्न ही कर लिए, कोई दिक्कत नहीं है। एग्जाम में आएगा कि आरबीसी की शेप क्या होती है, तब आप क्या लिखेंगे? उभयावतल या बाइकॉनकेव शेप करके लिखा जाएगा, है ना। हमारे शरीर का सबसे छोटा सा है। In which year Poona pact signed? Poona pact जो है वो किस वर्ष हस्तांश हस्तांतरित जो है वो किया गया था, कौन सी साल में पूना पैक्ट जो है वो साइन हुआ था? अब आप मुझे ये बताइए कि आप सबको पूना पैक्ट के बारे में सच्चाई पता है कि पूना पैक्ट जो है वो था क्या? अपार्ट फ्रॉम दिस कि किसने किसके साथ साइन किया, उसके अलावा पूना पैक्ट की रियलिटी जो है वो क्या थी? पूना पैक्ट की रियलिटी जो है वो क्या थी बताइए। पूना पैक्ट की रियलिटी। अच्छा एक बार मुझे थम्स अप करके ना ये भी बता दीजिए कि आप सबको पता है फ्रॉम दी बेस कि पूना पैक्ट क्या था, जल्दी से बता दीजिए। अगर आप यस भी कर रहे हैं तो अगले मैं आपसे तीन मिनट चार मिनट ले रही हूँ। पूना पैक्ट जो है वो आपको समझाती हूँ और आप समझेंगे कि एग्जैक्टली इससे पहले आप जो समझे थे वो क्या सही समझे थे। 1932 करके याद रखिए, 1932 में पूना पैक्ट जो है वो साइन किया गया था, है ना। अब तारीख वगैरह सबके साथ ना मैं आपको पूना पैक्ट की थोड़ी सी हिस्ट्री जो है वो बताती हूँ। 1932 से पहले एक कम्युनल अवार्ड जो है वो आया था, आ, या फिर हम बिल्कुल शुरू से शुरू करते हैं। Doctor B R Ambedkar, Baba Saheb Ambedkar के नाम से जो जाने जाते हैं, भारत में सबसे ज्यादा अगर पढ़ाई उस टाइम पे भी किसी ने की थी तो बी आर अंबेडकर जी के द्वारा की गई थी। शुरुआत यहाँ से हो रही है कि आपका एक क्वेश्चन जो आपसे बहुत ही कॉमन पूछा जाता है कि अंबेडकर साहब जी जो है ना ये आपके मतलब अंबेडकर साहब जी जो है ना ये आपके ऐसे इकलौते पर्सन है जो कि तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का हिस्सा बने थे, है ना। तीस इकतीस बत्तीस तीन तीन बार में तीन साल में तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस हुई थी, जिनको आप गोल मेज सम्मेलन के नाम से जानते हो। तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस के अंदर बी आर अंबेडकर जी जो हैं वो ये आ, आ, बताने में ब्रिटेन को सक्सेसफुल हो जाते हैं कि भारत के अंदर जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है, अल्पसंख्यक के नाम से जिनको कहा जाता है, वो आज भी अनटचेबिलिटी का शिकार है, छुआछूत का शिकार है। और ब्रिटेन से ये मांग करते हैं कि अनटचेबल्स जो लोग बोले जाते हैं या अल्पसंख्यक बोले जाते हैं या नीची जाति के जो लोग बोले जाते हैं, उनके लिए आप अलग से जो है वो रिप्रेजेंटेशन दो, यानी कि इलेक्टोरल रिप्रेजेंटेशन जो है वो उनको अलग से दो। तीन बार तीन बार आ, जो आपकी तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस में से पहली और दूसरी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस में जाने के बाद अंबेडकर जी इस बात को सर्व मतलब एकदम बढ़िया तरीके से ना ब्रिटेन को समझाते हैं। उस टाइम पे ब्रिटेन के जो हेड थे वो थे रैमसे मैकडोनल्ड, ठीक है, रामसे मैकडोनल्ड। उन वो इस चीज से सहमत हो जाते हैं कि हिंदू जो है ना, हिंदू अलग कास्ट बन गई है और माइनॉरिटीज जो है वो सारे के सारे अलग जो कास्ट हैं वो बन गए हैं। रामसे मैकडोनल्ड जो है वो एक कम्युनल अवार्ड जो है वो प्रस्तुत करते हैं, एक कम्युनल अवार्ड जो है वो प्रस्तुत करते हैं जिसको भारत में भेजा जाता है, और वो कम्युनल अवार्ड भारत में आके ये बोलता है कि जो इलेक्टोरल रिप्रेजेंट है वो उसके लिए सेपरेट हम कर रहे हैं और माइनॉरिटीज को भी राइट दे रहे हैं कि वो वोट जो है वो मतलब इलेक्शन जो है वो लड़ सकते हैं, इसके लिए हम उनको रिप्रेजेंटेशन देंगे, यानी कि कुछ सीट्स जो है वो यहाँ पे देने वाले हैं। इतनी चीज समझ आ गई। अब इस चीज से सबसे ज्यादा प्रॉब्लम जो है वो किसको हो रही है? गांधी जी को हो रही है। अब आपने वैसे तो सुना होगा कि गांधी जी जो है वो अनटचेबल, छुआछूत नहीं होनी चाहिए करके ऐसा उन्होंने बहुत ज्यादा जो है वो वक्तव्य अपने दिए थे। लेकिन अगर कोई भी पर्सन छुआछूत को अवॉइड कर रहा है तो क्या आप मुझे बताओ कि वो सेपरेट इलेक्टोरल्स जो हैं उनको उनको गलत कैसे मान सकता है? अंबेडकर जी अंबेडकर जी के, जी के द्वारा सेपरेट इलेक्टोरेट्स जो है ना उनकी मांग की गई थी, लेकिन गांधी जी के द्वारा सेपरेट इलेक्ट्रो इलेक्टोरेट्स अपोज कर रहे थे गांधी जी। मतलब गांधी जी ने इसको देश भर में क्या फैला दिया कि अंग्रेज जो है ना वो क्या कर रहे हैं, भारत को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये उसका उल्टा था। अंबेडकर साहब जी जो ये चाह रहे थे वो ये चाह रहे थे कि जो नीची जाति के लोग हैं उनको इलेक्टोरेट्स या इलेक्शन लड़ने दिया जाए और जो नीची जाति के लोग हैं ना उनको दो दो वोट का राइट हो, ताकि एक वोट अपने लिए वो रख सके और जो नीची जाति के लोग जो है ना वो इलेक्शन जो लड़ रहे हैं उनको वोट दे सके, और दूसरा जो नॉर्मल वाले हिंदू हैं, है ना। गांधी जी को ये बिल्कुल पसंद नहीं आया। ये पसंद गांधी जी को इसलिए नहीं आया क्योंकि अगर ये चीज जो है वो हो जाती तो जो नीची जाति के या फिर जिनको अल्पसंख्यक या माइनॉरिटीज बोला जा रहा था वो गांधी जी से ज्यादा जो है वो अंबेडकर जी के बारे में बात करने लग जाते या अंबेडकर जी को थोड़ा सा सर्वश्रेष्ठ जो है वो मानने लग जाते। इस बात पे गांधी जी जो है वो गुस्सा हो जाते हैं कि सेपरेट इलेक्टोरेट्स नहीं दिया जाएगा। हालांकि मेरा ये मानना है कि वो चीज़ ज़्यादा बेटर थी, जो माइनॉरिटीज़ थी वो अच्छे से प्रोग्रेस कर पाती अगर उन्हीं के ही नेता होते। अंबेडकर जी ने ये स्टेटमेंट भी दिया था कि जो हमारे लीडर्स होंगे ना वो किसी पार्टी के चमचे नहीं होंगे, हमारे लीडर, यही स्टेटमेंट था, सेम यही स्टेटमेंट था, हमारे पार्टी के जो लीडर्स होंगे वो अपनी जो माइनॉरिटीज है उनको डेवलप कराने की कोशिश करेंगे। गांधी जी ने उसे क्यों नहीं अलग होने दिया? क्यों गांधी जी का ये मानना था कि कास्ट जो है वो चार ही होती है और जो उनके काम है वो वही करेंगे, यानी कि आदमी पढ़ेगा या आदमी नौकरी करेगा या आदमी जो है वो दूसरों की सेवा ही करेगा। क्यों भाई दूसरों की सेवा हवे हमेशा एक ही जाति जो है वो क्यों करेगी? इस बात पे गांधी जी गुस्सा हो जाते हैं और पुणे के यरवाड़ा जेल के अंदर फास्ट अनटू डेथ जो है वो करना शुरू कर देते हैं कि जब तक सेपरेट इलेक्टोरेट हटेंगे नहीं, अंबेडकर साहब जी जो है वो मानेंगे नहीं सेपरेट इलेक्टोरेट की बात पे, तब तक गांधी जी अपना जो व्रत है या फास्ट अंटिल डेथ वाली सिचुएशन है वो जारी रखेंगे, तब तक भूखे रहेंगे जब तक मर नहीं जाते हैं। अच्छा, इस बात पे मैं एक और सवाल ये उठाती हूँ कि क्यों गांधी जी ने अंग्रेज भारत से चले जाएं इस बात पे कभी फास्ट अंटिल डेथ नहीं किया। गांधी जी ने कभी भी, आप इतिहास जो है ना वो उठा के देख लीजिए, किताबें उठा के देख लीजिए, गांधी जी ने कभी इस बात पे फास्ट अंटिल डेथ नहीं किया कि अंग्रेज जो है वो भारत छोड़ के चल जाएं, कभी भी नहीं किया। यरवाड़ा जेल के अंदर जब गांधी जी की हालत थोड़ी सी बिगड़ने लगती है, पूरे देश में अंबेडकर जी के लिए एक नेगेटिव इमेज जो है वो बनाई जाती है कि अगर गांधी जी की मृत्यु हो गई या भूख की वजह से वो मर जाते हैं तो अंबेडकर जी जो हैं वो इसके जिम्मेदार होंगे। कस्तूरबा गांधी जी जो हैं वो अपनी झोली फैलाते हुए, लिटरली एक किताब के अंदर यही लिखा हुआ है कि कस्तूरबा गांधी जी अपनी झोली फैलाते हुए अंबेडकर जी के पास गई थी कि गांधी जी को जो है वो बचा लीजिए। और पूना पैक्ट अंबेडकर साहब जी ने रोते हुए साइन किया था, जो बहुत ही ऑथेंटिक ऑथर्स के किताबों में भी लिखा हुआ है कि पूना पैक्ट को अंबेडकर जी ने रोते हुए साइन किया था 1932 में। तारीख जो है वो आपको 24 सितंबर याद रखना है। यरवाड़ा जेल के अंदर 24 सितंबर को गांधी जी के जबरदस्ती नहीं मानने पे बी आर अंबेडकर जी को साइन करना पड़ा था। इसी चक्कर में अंबेडकर जी ने रिजर्वेशन मांगी थी और इसी चक्कर में अंबेडकर जी को इतना तो समझ आ गया था कि ये जो दो दो चार बुद्धजीवी बैठे हुए हैं ना, ये अगर यही के, के, चीजें चलती रही ना तो ये माइनॉरिटीज को कभी पनपने देंगे नहीं और माइनॉरिटीज का डेवलपमेंट होने नहीं देंगे। आरक्षण अगर होता ही नहीं, अगर बी आर अंबेडकर जी की बात उस दिन गांधी जी मान गए होते और सेपरेट इलेक्टोरेट्स जो हैं वो थोड़े से दे दिए होते, हालांकि उसके भी खुद के नेगेटिव पॉइंट कुछ ना कुछ होते हैं, लेकिन रिजर्वेशन वाली बात जो है ना वो ना आती। जब रिजर्वेशन वाली बात हम पहले बोल रहे थे तब भी मैंने आपको ये बात स्टेटमेंट दी थी कि जब तक चीजें बिल्कुल बेस से क्लियर नहीं हो ना तब तक किसी चीज पे बोलना नहीं चाहिए। गांधी जी की वजह से तो दो तीन क्वेश्चन इस चीज को लेके गांधी जी पे उठाए जाते हैं कि क्यों आप ये चाह रहे थे कि सोसाइटी चार पार्ट्स में डिवाइड, मतलब चार ही पार्ट्स में रहे, क्यों नहीं सोसाइटी जो है वो कॉमन होनी चाहिए, यानी कि इकट्ठी होनी चाहिए। एक तरफ जो है ना आप सोसाइटीज को डिवाइड भी नहीं करना चाह रहे हो और एक तरफ ही आप ये भी कह रहे हो कि डिप्लोमेसी मतलब अनटचेबिलिटी नहीं होना चाहिए, तो डिप्लोमेटिक बिहेवियर जो है वो नहीं करा जाता। ये जब को सब कुछ साइन हो गया और अम्बेड अंबेडकर जी के साइन करने के बाद गांधी जी जो है वो मान जाते हैं, तब अंबेडकर जी के द्वारा एक स्टेटमेंट दिया गया था। हालांकि आप में से हो सकता है कई लोगों को ये स्टेटमेंट ना पता हो, पर शायद आप सुन के शॉक्ड हो जाएंगे। अंबेडकर जी के द्वारा उस टाइम पे ये स्टेटमेंट दिया था कि महात्मा गांधी जी महात्मा कुछ नहीं है, वो ना अपनी जो बहुत ही चालाकी से जो है ना राजनीति जो है वो संभाल रहे हैं। ये स्टेटमेंट आप कहीं भी देख लेना, बहुत अच्छे से ऑथर्स आप लिखोगे उस टाइम के कुछ किताबें देखोगे तो ये स्टेटमेंट जो है वो मिलेगा। तो आज रिजर्वेशन अगर है ना तो गांधी जी की वजह से, ये चीज हमेशा ना आप याद रखिएगा, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो आपका आता है, आप एग्जैक्ट डेट याद रखिए। पूना पैक्ट जो है वो 24 सितंबर 1932 को साइन हुआ था और इसके बाद माइनॉरिटीज को सेपरेट इलेक्टोरेट जो है वो देने से मना कर दिया था। हालांकि उस टाइम पे हिंदूज जिनको कहते हैं ना लो, जो हाई कास्ट हिंदूज का जिन पे लेबल था, उन्होंने लो कास्ट हिंदूज को सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं होने दिया। तो मेरे ख्याल अब पूना पैक्ट जो है ना वो आप थोड़ा सा समझ गए होंगे।
समझो ना, एक बार मैं आपको इसका डिटेल वीडियो भी कर दूंगी। हाँ जी, अंबेडकर जी की देखो ये स्टेटमेंट आपको मैंने कई बार दी है कि अंबेडकर जी की गांधी जी से कभी भी बनती नहीं थी, आइडियोलॉजी डिफरेंट थी। और अंबेडकर जी ने खुला ये स्टेटमेंट दिया था कि यहाँ पे हो रही है प्रॉपर डिप्लोमेसी, एक तरफ अनटचेबिलिटी आपको हटानी भी है, छुआछूत की बीमारी समाज से खत्म भी करनी है, लेकिन आप जो है उनको सेपरेट इलेक्टोरेट्स जो है वो नहीं भी दे रहे हो। तो इस स्टोरी को मैं थोड़ा और फैक्ट्स के साथ आपके सामने लेके आऊंगी ताकि आप समझ पाओ कि अंबेडकर जी की पहुंच और अंबेडकर जी की सोच जो है वो कहाँ तक थी। मतलब वो उस टाइम पे सोच लिए थे कि माइनॉरिटीज की कंडीशन इस देश के अंदर हो सकता है खराब हो, लेकिन फिर वही है रिजर्वेशन का जो है वो चीजें हो जा रही हैं। चलिए कोई बात नहीं, डिटेल में पढ़ेंगे तो चीजें समझ आएंगी। Dash remain unchanged when a sound wave travels in a medium. बताइए डैश रिम, नहीं नहीं, आपको सिर्फ क्वेश्चन निकल के जाने की, अगर आपको सिर्फ इतना है ना कि हमको तो सिर्फ क्वेश्चन चाहिए लाख दो लाख, उससे काम नहीं चलता है। थोड़ी सी चीजें आपको ये भी समझनी चाहिए। सिर्फ पूना पैक्ट 1932 अंबेडकर जी, यरवाड़ा जेल और गांधी जी के बीच में साइन हुआ, बस। उसके अलावा हमको कोई फर्क नहीं पड़ता दुनिया में क्या हुआ, क्यों साइन हुए। तो ऐसे फिर पढ़ने का कोई मतलब नहीं है ना, ऐसे पढ़ाई करने का तो कोई मतलब ही नहीं है। किताबें लाओ जिसमें सात आठ दस हजार जो है वो क्वेश्चन लिखे हो और एक आदमी दो चार करोड़ क्वेश्चन लिखे हो, उनको रिवाइज कर लो, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, राइट। चलिए, remains unchanged when a sound waves travels in a medium. कौन सी चेंज कभी, कौन सी चीज कभी चेंज नहीं होती है यहाँ पे? तो आप याद रखिए फ्रीक्वेंसी फिक्स होती है, फ्रीक्वेंसी जो है वो आपकी चेंज नहीं होती है। वर्तमान में कौन सा भारतीय कैबिनेट मंत्री राष्ट्रीय रक्षा के लिए जिम्मेदार है? तो अभी राष्ट्रीय रक्षा जो है वो किसके पास में है? ये क्वेश्चन 2018 में जब इस तारीख को पूछा गया था तब डिफेंस मिनिस्टर कोई और थे, मैंने चेंज कर दिया है क्वेश्चन। बताइए ये करा क्या? देखिए ये ना आपकी बहुत सारे ऐसे आपके एग्जाम्स है ना जो ये चीज करते हैं कि ना आपकी जो सेंटर है ना वो बहुत ही दूर दे देंगे। अब उनका रीजन कुछ भी हो सकता है। इसके पहला रीजन तो यही है कि भाई अगर दूर सेंटर होगा तो जो आपकी चीटिंग करने के जो चांसेस हैं वो कम हो जाएंगे, क्योंकि अगर कोई बनारस का है और उसको आंध्र प्रदेश मिल गया है या कोई यूपी का है और उसको साउथ जो है वो सेंटर मिल गया है, तो बहुत ही कम चांसेस होंगे कि आप लोगों को वहां पे नहीं जानते होगे, तो आप चीटिंग जो है वो नहीं कर पा पाओगे, पेपर लीक नहीं करवा पाओगे। मेन रीजन तो यही होता है। बाकी यह है कि डिस्टेंस होते हैं तो बच्चे भी थोड़ा सा एलिमिनेट हो जाते हैं। अभी आप राजनाथ सिंह जो है वो याद रख लीजिए, अभी के डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह है ना। What are jowar, bajra and ragi together known as? ज्वार, बाजरा और रागी को मिलाकर क्या कहा जाता है?
हाँ एग्जैक्टली, रिजर्वेशन जो किया था तो वो भी दस साल के ही लिए ही किया था, दस साल के लिए ही अंबेडकर जी ने रिजर्वेशन मांगा था, उसके आगे के लिए नहीं मांगा था। तो अगर आप जैसे आप में से कई लोग रिजर्वेशन को अपोज करते हो ना, तो इसके लिए ना आप जो है वो समझो कि कौन जिम्मेदार है। रिजर्वेशन की कभी जरूरत ही नहीं पड़ती माइनॉरिटीज को। अगर गांधी जी जो हैं वो थोड़ा सा सटल हो जाते इस बात पे और उस टाइम 1932 में समझ जाते चीजों को, तो 32 से लेके 47 तक सिचुएशन अच्छी हो जाती, माइनॉरिटीज जो हैं वो बढ़िया, कोई माइनॉरिटी जैसा नहीं रहता, सारे लोग जो हैं वो बराबर पे आ जाते हैं। लेकिन आप सोचो एक ही पर्सन को हर चीज के लिए जिम्मेदार अगर उठा रहा है, या हर कोई एक ही पर्सन को हर चीज के लिए जिम्मेदार मान रहा है, चाहे भगत सिंह की फांसी को लेके हो, चाहे भारत का और पाकिस्तान का पार्टीशन हो, चाहे रिजर्वेशन और माइनॉरिटीज की कंडीशन हो, कुछ तो होगा ना बात, है ना। चलिए, कौन सी चीज को आप बाजरा रागी वगैरह जो बोलते हैं ना, ये आपकी किस चीज में आपकी लागू की जाती है, तो या किस चीज में आपकी शामिल की जाती है, तो आप मिलेट्स करके याद रखिए, पैडी नहीं, पैडी धान होता है, चावल होता है पैडी, मिलेट्स करके लिखते हैं, ठीक है, मिलेट्स में इनको इंक्लूड किया जाता है। Who was bestowed with the 2020-22 Padma Bhushan award in the field of art, कला के क्षेत्र में 2022। अच्छा, ये वाला यहाँ पे पद्मश्री लिखेंगे, पद्म भूषण नहीं लिखेंगे, पद्मश्री लिखेंगे, ठीक है, पद्मश्री, पद्मश्री से सम्मानित किया गया, भूषण नहीं लिखना है, पद्मश्री लिखना है। 2022 में कला के क्षेत्र में निम्नलिखित में से किसको आर्ट के क्षेत्र में पद्मश्री से सम्मानित किया गया? अच्छा, इतनी देर में ना आप जो है वो देख ही रहे होंगे। गरीब और माइनॉरिटीज में डिफरेंस है, ओम, गरीब और माइनॉरिटीज के डिफरेंस को समझना, ठीक है। नहीं नहीं नहीं, आप समझो, गरीब और माइनॉरिटीज में डिफरेंस है। गरीब तो कोई भी हो सकता है, मतलब हिंदू भी तो गरीब हो सकता है, गरीब कोई भी हो सकता है। तो गरीब और माइनॉरिटीज को एक तो आप अलग रखो, दोनों को मिक्स नहीं करो, मिक्स करते हो तो चीजें गलत हो जाती हैं। दुर्गाबाई व्यायाम करके याद रखिए, देख ही लियोगे आप, है ना, ये वाला मैंने फोटो किया होगा तो देख ही लियोगे। दुर्गाबाई व्यायाम करके याद रखिए, ये गोंड से आती हैं, आपको पता है ना, गोंड हमारे भारत में एक ट्राइबल एरिया है, मध्य प्रदेश से शी बिलोंग्स, और काफी सारे आर्ट को इस बार जो है वो आपके पद्मश्री से सम्मानित किया गया, तो उनके ऑप्शन भी हम देख लेंगे और डिटेल में सारा कर लेंगे। The charge flowing through a circuit in ten minute is thirty three hundred coulombs, find the current drawn by the circuit. बताइए, किसी परिपथ में 10 मिनट में प्रवाहित होने वाला आवेश 300 कूलम है, तो परिपथ द्वारा खींची गई धारा जो है वो कितनी होगी?
वो चाहते ही नहीं थे लगी। पहली बात ये कि ही नेवर वांट्स, उनकी पता नहीं क्या ही चल रहा था, वो तो मुझे खैर नहीं पता। अब तो कैसे भी करके हम क्वेश्चन मार्क नहीं उठा सकते हैं। बाकी आपने भर भर के ये वीडियोस वगैरह तो कई बार जो है वो चीज़ें आपने ये सारी चीज़ें देख ही ली होंगी, कैसे क्या चल रहा है, क्या है चीज़ें। तो we'll talk about someday. और अगर आप खुद समझदार हो तो इन सारी चीज़ों से समझ ही जाओगे। कितनी होगी यहाँ पे सर्किट के अंदर, अरे वाह क्या बात है, 0.5 एम्पियर लिख दें। उसके अलावा किसी का अगर आंसर में गड़बड़ है तो मुझे बताइए। 0.5 एम्पियर आपको कौन सा यहाँ पे ऑप्शन, मतलब कौन सा फॉर्मूला यूज करना है। देखिए वैसे फॉर्मूला होता है Q is equal to I into T, है ना, Q is equal to I into T, but हमें यहाँ पे क्या निकालने के लिए बोला है, हमको आ, आ, हमको यहाँ पे I यानी कि करंट निकालने को बोला है। तो I is equal to Q upon में T, राइट। Q जो है वो हमको आवेश जो है वो दिए गए हैं 300, टाइम हमको दिया है 10 मिनट, पर हम मिनट में नहीं ले सकते हैं ना, हम लेंगे सेकंड में। तो हम इसको क्या कर देंगे, 60 से मल्टीप्लाई कर देंगे। मिनट से सेकंड में बदलने के लिए हम 60 में मल्टीप्लाई कर देंगे। अब 60 में मल्टीप्लाई करने के बाद आपके पास दो, ये कट गया, तीन दूनी होता है छह, तो वन अपॉइंट टू हो गया। One upon two zero point five ampere जो है वो आएगा। तो याद रखिए आपका सी जो है वो करेक्ट आंसर। इनमें से कौन सा पार्ट एंथर से संबंधित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन एक पराग कोश का भाग नहीं होता है? एंथर का भाग नहीं है, बताइए। हम लोग का पता है, हम लोग का सब, हमारा भी मतलब सबका एक ही प्रॉब्लम होता है कि हम प्रॉब्लम को ना बेस से देखते ही नहीं है, हम सिर्फ आज के बारे में बात करते हैं और पीछे कुछ दिनों की बात कर लेते हैं। जब भी कोई भी चीज आप पढ़ते हो ना, आप लोग ने पूना पैक्ट पढ़ा तो एटलीस्ट आपको कुछ तो चीजें जाना ना आपने कि बेसिकली पूना पैक्ट जो है वो कहाँ से शुरू हुआ। नहीं तो बस कम्युनल अवार्ड, उसके बदले में Poona pact, Poona pact B R Ambedkar और गांधी जी ने साइन किया। आप में से मैं, मैं लिख के दे रही हूँ ना इस बोर्ड पे, 80% बच्चे तो यही सोच रहे होंगे कि पूना पैक्ट बड़ी हंसी खुशी से साइन हुआ होगा, लेकिन एटलीस्ट आप ये तो जाने पूना पैक्ट साइन करते में बी आर अंबेडकर जी रोए थे, क्योंकि वो उनकी बहुत टाइम की मेहनत थी, वो ब्रिटिशर्स को इतने अच्छे से समझाए थे चीजों को, लेकिन फिर वही चीजें गड़बड़ हो गई यहाँ पे। इनमें से कौन सा भाग एंथर का नहीं होता है? तो कार्पल याद रखिए, कार्पल हम जो है वो किसके लिए बोलते हैं आपका, यहाँ पे फीमेल के लिए बोला जाता है, ठीक है। पोलन ग्रेन, एंथर लोब और फिलामेंट, ये सारे आपके जो हैं वो एंथर का ही हिस्सा होता है, या फिर जैसे हम स्टेमन बोल देते हैं। कार्पल जो है वो आपका फीमेल फ्लावर के हिस्से को बोला जाता है। ये बताइए, वन महोत्सव जिसका अर्थ है पेड़ों का त्योहार, भारत में जुलाई के फेस्टिवल में मनाया जाता है, कौन से दिन में लगाया जाता है?
हरियाणा से कानपुर तो भाई दूर नहीं है, कोई जा सकते हो आप आराम से। अरे देखो आप लोग को एक तो ये दिक्कत है कि मम्मी पापा ना बहुत ज्यादा घूमने नहीं देने देते हैं। अब जब घूमने को आपको रेलवे दे रही है तो थोड़ा सा चले जाओ, ट्रेन में जाओ मस्त एकदम, थोड़ा सा ट्रैवल भी कर लोगे, काफी टाइम से ट्रैवल भी नहीं किए होगे, थोड़ा सा ट्रैवल भी कर लोगे और अच्छा ही रहेगा। वन महोत्सव जिसका अर्थ है पेड़ों का त्योहार, वो कौन से हफ्ते में, जुलाई में मनाया जाता है। हर चीज को देखो पॉजिटिव देखोगे तो पॉजिटिव ही मिलेगा, अब हर चीज को नेगेटिव ही सोचोगे तो नेगेटिव मिलेगा। हर चीज में ना कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है, है ना। Who won the Sahitya Akademi Award in Hindi for Vishwa Vishwa Mithak Sarit Sagar? विश्व मिथक सरित सागर के लिए हिंदी में साहित्य अकेडमी पुरस्कार किसने जीता? पढ़े हैं ये क्वेश्चन? हालांकि 2017-18 का ही क्वेश्चन है, लेकिन कोई बात नहीं, आप लर्न कर लीजिए। यहाँ पे सत्य प्रकाश जोशी है ना, तब के भी आंसर थोड़े बहुत लर्न करने पड़ेंगे, क्योंकि अगर ग्रुप डी या रेलवे आपका पहले वाला सेट से उठाती है क्वेश्चन तो सीधा ही उठा देगी, वो लोग तो चेक भी नहीं करते। वह बल जिसके कारण ब्रह्मांड में प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक व्यक्ति की होगा, ब्रह्मांड में हर वस्तु जो है वो हर दूसरे वस्तु को आकर्षित करती है, उसको हम क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? आ, हमारे यूनिवर्स में हर एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करता है, क्या बोलते हैं? हो जाएगा ऐसे कोई आज ही थोड़ी बंद हो जाएगा, आज तुम्हारे बोलने पे थोड़ा ना रिजर्वेशन बंद हो जाएगा। अभी जरूरत है भाई देश को, काफी सारे लोग हैं जिनको पढ़ाई की सुविधा नहीं है, कितने सारे लोग हैं जिनको फोर्स किया जाता है कि वो अपनी कास्ट के हिसाब से काम करें, तो एटलीस्ट रिजर्वेशन जो है वो थोड़ा दिन अभी करने दीजिए, है ना। बहुत सारी चीज़ें हैं, कुछ लोगों ने आज़ादी से पहले फ़ायदा उठाया था, कुछ लोग आज़ादी के बाद कुछ तो फ़ायदा उठाने दो। आज़ादी से पहले माइनॉरिटीज़ की कंडीशन बहुत ही ख़राब थी। सोचो आप एक आदमी को इतनी सारी पीएचडी की डिग्री करने के बाद जो है जाके कहीं चीज़ें मिल रही हैं, तो थोड़ा सा तो ज़रूरी भी है ना। हाँ जी बिल्कुल, पूना पैक्ट की आपकी मैं सेपरेट वीडियो आज ही करूंगी, कोई टेंशन नहीं, आज रात में कर दूंगी, तो आप लोग के लिए वो आज रात में ही अपडेट हो जाएगी। वह बल जिसके कारण, तो आप क्या लिखोगे? ग्रेविटेशनल, ठीक है, क्या लिखना है भाई? ग्रेविटेशनल। अभी लिखवाया ना आपको गुरुत्वाकर्षण यहाँ पे, बस बताइए। While white washing C O H twice जिसको बोलते हैं, react slowly with dash in the air to form a thin layer of C A C O three. जब भी सफेदी करा जाता है तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हवा में इसके साथ धीरे धीरे मिलता है और दीवारों पे सी ए सी ओ थ्री की एक पतली परत बना देता है। पहले आप आंसर दो, तब मैं इनके नाम आपको जो है वो बताने लग रही हूँ। हाँ जी बिल्कुल, मेक सेपरेट अलग से कर लेंगे। मैंने आपको बोला ना इसकी वीडियो मुझे आपकी वैसे भी अलग से ही करनी थी, अलग से कर लेंगे विद डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन, ताकि ये जो पूना पैक्ट का जो भ्रम है ना कि खुशी से साइन हुआ था वो आपके दिमाग से निकलेगा। CO2 लिख लें, कार्बन डाइऑक्साइड की बात हो रही है यहाँ पे, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। आपके पास पहले सी ए ओ था जिसको क्विक लाइम या कैल्शियम ऑक्साइड बोलते हैं, इसने पहले रिएक्ट किया पानी के साथ यानी कि एच टू ओ के साथ। पानी के साथ रिएक्ट करते ही ये क्या बन गया, C A O H whole twice जो है वो बन गया। यहाँ पे हमने इसको सी ओ टू के साथ रिएक्ट करवाया जो कि अब बन गया सी ए सी ओ थ्री। इसको हमने बोला क्विक लाइम, त्वरित चूना, इसको कैल्शियम हाइड्रोक्साइड स्लेक्ड लाइम यानी कि बिना, मतलब ये बिना बुझा चूना, ये बुझा चू, बुझा चूना। इसने सी ओ टू के साथ धीरे धीरे जो है ना वो रिएक्ट किया यहाँ पे, जिसकी वजह से सी ओ टू के साथ रिएक्ट करते ये बन गया कैल्शियम कार्बोनेट, जिसको हम चूना पत्थर के नाम से जानते हैं। साइंस की तो फॉर्मूले रट ही गए भाई, मुझे भी रट गए अब तो। An object weight 60 weighs 60 newton when measured on the surface of earth, what would be it weight on the surface of moon? आठ, अ, मतलब, अ, आठ कुछ भी नहीं है, ठीक है। एन ऑब्जेक्ट वेज 60 न्यूटन, ये बस मुझे बता दीजिए 60 न्यूटन का एक जो ऑब्जेक्ट है वो पृथ्वी पे मतलब 60 न्यूटन है, उसका वेट जो है वो मून के सरफेस पे कितना होगा? चलिए चलिए बताइए। पृथ्वी की सतह पे किसी भी वस्तु का वजन जो है वो 60 न्यूटन नापा गया है। वजन का मतलब weight is equal to M into G, है ना। तो कितना रहेगा? क्या बात है, वन बाई सिक्स जो है वेट हो जाएगा। हमने तो आपसे वजन पूछा है, आपसे मास जो है वो नहीं पूछा है। क्या बात है, टेन किलोमीटर, टेन हो जाएगा। टेन कैसे होगा? क्योंकि आपको पहले तो छः साठ न्यूटन जो है वो वेट दिया हुआ है। साठ न्यूटन वेट का मतलब है कि ग्रेविटी टेन मान लीजिए, तो छः जो है वो उसका क्या हो गया, मास हो गया। मास जो है वो वन बाई यहाँ पे हो गया टेन। जब आप पृथ्वी के उधर जाओगे यानी कि मून पे जाओगे तो वन बाई सिक्स कट गया, एक से मल्टीप्लाई कर दोगे ग्रेविटी को, तो टेन केजी लिखें या टेन न्यूटन लिखें, वेट है तो केजी लिखें। अरे वाह क्या बात है, वेट लिखेंगे तो केजी होगा कि न्यूटन होगा? इस क्वेश्चन में आंसर तो टेन ही आना था, लेकिन न्यूटन या केजी जो है वो आपको यहाँ पे पता चला है कि नहीं पता चला, वो आंसर मेन है। टेन केजी लिखेंगे, देखो कईयों ने टेन ही लिख दिया खाली, टेन मतलब पता नहीं क्या है, टेन सेब टेन संतरे, क्या टेन, टेन टॉफी नहीं ना, टेन न्यूटन लिखना पड़ेगा ना। वेट आपसे पूछा है तो न्यूटन लिखेंगे। Which of the following is not an electronic configuration of a non metal, निम्नलिखित में से कौन सी एक अधातु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है वो नहीं है? इनमें से कौन सी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नॉन मेटल की नहीं है, मतलब मेटल की है, नॉन मेटल की नहीं है, बताइए जरा।
केजी लिखेंगे फिर के देख, अच्छा मैंने बोला फिर भी जब क्वेश्चन में आपके पास यहाँ न्यूटन में वजन दिया है तो भी आप आंसर केजी में कैसे, मतलब हिम्मत कैसे हो जाती है ये पाप करने की? ऐसे पाप करोगे तो कहाँ ब्रह्मांड में भी क्षमा नहीं दिया जाएगा। टेन सिक्सटी न्यूटन का टेन न्यूटन तो कर दो कम से कम, केजी तो मत करो यहाँ पे, केजी में थोड़ा ना आपका आएगा। निम्नलिखित में से कौन एक अधातु का इलेक्ट्रिक विन्यास जो है वो आ, मतलब अधातु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास नहीं है। दो आठ क्या, देखो दो आठ तो सबके ही कॉमन है। अब आप यहाँ देखो पांच चार छह और सात, सात जो है वो हेलोजन ग्रुप हो गया, सारे के सारे नॉन मेटल है, है ना। छह जो है वो आपका सोलह हो गया, कौन सी कैटेगरी आ रही है ये, ऑक्सीजन और सिलिकॉन, तो सिलिकॉन करके लिख लें यहाँ पे। अच्छा सिलिकॉन आपका ये चौदह वाला, चौदह जो है वो आपका सिलिकॉन हो गया यहाँ पे। तो जरा इसी को मैं आपको दिखा देती हूँ ताकि आपको क्लियर मिल जाए। सिलिकॉन चौदह और सिलिकॉन के पास क्या होता है, दो आठ चौदह जो है वो आपके लास्ट में यहाँ पे ऐड किए जाते हैं। तो दो आठ चौदह जो है वो सेमीकंडक्टर्स हो गए, यानी कि धातु, देखो धातु भी नहीं हुआ आपका सिल, आ, सिलिकॉन है, तो सिलिकॉन तो आपका सेमीकंडक्टर्स में आता है ना, अर्ध धातु आता है, अर्ध धातु, जबकि पांच छह और सात ये आपके सारे के सारे नॉन मेटल जो है वो आपके बोले जाएंगे, ठीक है, नॉन मेटल। एक जूल कितने के बराबर होता है, फॉर्मूला बताना है आपको, एक जूल जो है वो कितने के बराबर होता है फॉर्मूले के हिसाब से। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए पहले आपको एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए, या आप जैसे इस क्वेश्चन में क्या करेंगे ना, आप सब प्लस कर लो ना, ये सबसे आसान तरीका है। सत्रह लिख लो, यहाँ पे लिख लो सोलह, यहाँ पे लिख लो चौदह, यहाँ पे लिख लो पंद्रह, तो फॉस्फोरस, सिलिकॉन, उसके अलावा आपका क्लोरीन हो गया, तो ये सारे एलिमेंट्स जो हैं वो आपको याद रहेंगे ना। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको निकालनी नहीं सिखाई जाएगी, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको पीरियोडिक टेबल के हिसाब से कैलकुलेट करनी होती है। तो आप जो पीरियोडिक टेबल में एलिमेंट्स लर्न करते हो, आप उन्हीं को थोड़ा सा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है वो एकदम बढ़िया से चेक कर लेते हो। तो जैसे आपने एल्यूमिनियम लिखा तेरह, सिलिकॉन जो है चौदह, फॉस्फोरस हुआ, सल्फर हुआ, क्लोरीन हुआ, ये तीन लिखे थे ना, जिसमें से फॉस्फोरस, सल्फर, क्लोरीन ये तो नॉन मेटल होते हैं, और सिलिकॉन जो है वो आपका मेटल तो नहीं खैर, लेकिन हाँ सेमीकंडक्टर्स तो बोल ही जाता है ना, सेमीकंडक्टर्स। वन जूल जो है वो कितने के बराबर होगा, वन जूल का आप फॉर्मूला क्या लिखोगे, न्यूटन मीटर, क्या लिखेंगे, न्यूटन मीटर, न्यूटन मीटर। तो वन जूल का फॉर्मूला क्या होता है, न्यूटन मीटर। इनमें से कौन सा सॉल्यूशन, समाधान नहीं, कौन सा विलयन जो है वो बिजली का संचालन नहीं करता है?
Glucose, calcium chloride, sodium hydroxide या सोडियम क्लोराइड, इनमें से कौन सी चीज के अंदर से इलेक्ट्रिसिटी आपकी पास नहीं होगी? अगर आप जो है ना वो आ, स्कूल में ये सब 45 क्वेश्चन है तो ज्यादा टेंशन ना लो, आराम से करो। इनमें से कौन सी चीज जो है ना उसमें से इलेक्ट्रिसिटी जो है वो कंडक्ट नहीं होगी, कौन सी चीज में से बिजली का संचालन नहीं होगा? तो आपने स्कूल में या एग्जाम में ये किया होगा, अगर आप थोड़ा सा थ्योरेटिकल पार्ट पढ़े हो तो आप थोड़ा सा इसको समझना कि लैब में ना आपसे टेस्टिंग जो है वो करवाई जाती है ना, लैब लैब में टेस्टिंग कराई जाती है, तब आपको इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कराने के लिए बोला जाता है, है ना। तो आप ज़रा यहीं पे बता दीजिए कौन सी चीज़ में, वैसे ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, आप ऑड वन आउट करोगे तो भी आपको समझ आ जाएगा। ऑड वन आउट कर लो, ग्लूकोज निकाल दो ना। ग्लूकोज कैसे करेगा जब उसके पास यहाँ पे माइनस साइन है ही नहीं या प्लस माइनस साइन ही नहीं बन रहे, तो वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेगा कैसे? Dash is most commonly formed by reaction of an acid and an alcohol. अगर आपने किसी भी एसिड को किसी अल्कोहल के साथ रिएक्ट करा दिया तो क्या चीज बनेगी? ग्लूकोज हो गया ना, आपके पास आयंस मौजूद नहीं है ना, पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस नहीं है, तो आप ग्लूकोज में से कैसे चीजें जो है वो आपकी बना लोगे? नहीं बना पाओगे, आप इलेक्ट्रिसिटी जो है वो जनरेट ही नहीं करा पाओगे ग्लूकोज में से। अब ये बताइए, अगर आपका यहाँ पे reaction of an acid and alcohol पूछा जाए कि अल्कोहल और अम्ल की प्रतिक्रिया अगर रिएक्शन होगी तो क्या बनेगा? हाँ जी बिल्कुल, ग्लूकोज का आपका formula C six H twelve O six होता है, है ना। अम्ल और अल्कोहल की प्रतिक्रिया से क्या बनेगा? बहुत ही बढ़िया, मतलब नहीं करवाना है ना, ये तो होएगा ही नहीं, ये तो दिक्कत ही है, नहीं पढ़ना हमको ये वाली रिएक्शंस हम पढ़ेंगे नहीं। आंसर जो है वो आप आंसर एस्टर याद रखो। कभी भी कोई एसिड, एसिड किसको बोल रहे हैं? कार्बोक्सिलिक एसिड बोला जाता है। तो कभी भी आर सी ओ ओ एच जो है वो रिएक्ट करेगा आपके अल्कोहल के साथ, तो आप इसमें से ना पानी निकाल दीजिए, पानी को माइनस कर दीजिए, एच टू ओ जो है वो माइनस कर दीजिए, है ना, और आपके पास जो है वो क्या बन जाएगा, आर सी ओ ओ आर। और जहां पे आपके पास सी के साथ दो आर लग जाते, दो ओ लग जाते हैं, आप उस चीज को क्या बोलते हो यहाँ पे, एस्टर के नाम से जानते हो। किस नाम से जानते हो? एस्टर के नाम से। एस्टर जो होते हैं वो बहुत ही फ्रूटी स्मेल देते हैं, तो बहुत ही अच्छी सी फ्रूटी सी स्मेल आती है एस्टर्स में से। तो अब आप याद रखने, ये आप में से जो ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं, जहां पे अगर आप पेपर पेन लेके बैठते हो ना, तो लिख लो वहां पे कि ये क्वेश्चन और इससे पहले जो C A C O three वाला क्वेश्चन आया था, ये क्वेश्चन दोनों आपके पेपर में फिर से रिपीट करेंगे।
राइट। तो अगर हमने एक एसिड को हमने क्या कर दिया, एक अल्कोहल के साथ मिला दिया ना, तो आपके पास ईस्टर जो है वो बनेगा। क्या बनेगा? ईस्टर जो है वो बनेगा। और ईस्टर जो है वो फ्रूटी स्मेल होती है। ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा था ग्रुप डी के कि ईस्टर जो है ना उनकी खुशबू जो है वो कैसी होती है, तो फ्रूटी स्मेल जो है वो आपकी इनकी ईस्टर बोली, ईस्टर की खुशबू बोली जाती है। इनमें से कौन सी ध्वनि की विशेषता नहीं है? पिच, वाइब्रेशन, लाउडनेस या क्वालिटी। निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि की विशेषता नहीं बोली जाती है? इनमें से कौन सी ध्वनि की विशेषता नहीं बोली जाती है? ध्वनि की विशेषता भाई बताओ, पिच से, फ्रीक्वेंसी, लाउडनेस, एम्पलीट्यूड से, क्वालिटी जो है वो आवाज से, वाइब्रेशन जो है वो कोई क्वालिटी तो नहीं है, है ना। ये देखो यहाँ पे आपके पास साउंड की कैरेक्टरिस्टिक, यानी कि साउंड को अगर पहचानना है या कैरेक्टरिस्टिक निकालनी है तो इंटेंसिटी और loudness, frequency and pitch of sound और quality and timbre of sound. तो आप एम्पलीट्यूड जो है वो इस्तेमाल करते हो, आप फ्रीक्वेंसी इस्तेमाल करते हो, आप इंटेंसिटी इस्तेमाल करते हो, आप लाउडनेस जो है वो इस्तेमाल करते हो, है ना। लेकिन वाइब्रेशन जो है ना ये कोई उदाहरण नहीं है आपके एक्सप्लेन करने का। तो बेसिकली क्या है, आपके पास तीन चीजें हैं। आप लाउडनेस यानी कि आवाज धीमी है या तेज है, वो किसके ऊपर डिपेंड करती है? एम्पलीट्यूड के ऊपर, यानी कि आयाम के ऊपर डिपेंड करती है। तो आपकी जो साउंड है वो धीमी है या तेज है, वो आपकी लाउडनेस एम्पलीट्यूड से होती है। पिच जो है वो क्या है कि आपकी आवाज तीखी है, श्रिल है या ग्रेव है, मतलब मेरी आवाज कैसी है, चुभ रही है क्या आपके कानों में, तो वो श्रिल हो गई ऐसे ना। और किसी किसी की आवाज बहुत ही अच्छी लगती है सुनने में, तो वो पिच के हिसाब से, जैसे मच्छर कान में भिन भिन है तो बहुत ही गुस्सा आता है। शेर जो है वो एकदम दहाड़े तो चिल्ला, मतलब डर तो लगता है पर उसकी साउंड बहुत पावरफुल होती है ना। टिम्बर और क्वालिटी, टिम्बर मतलब किस तरीके से साउंड जो है वो प्रोड्यूस हो रही है, वो सीधा सीधा डिपेंड करता है वेव्स के ऊपर, ठीक है, वेव्स के ऊपर। What is the 2020-22 ranking of ace uh, shuttler PV Sindhu in the World Badminton Federation? बताइए जरा, ये बताइए कि आपकी पीवी सिंधु की अभी हाल फिलहाल जो रैंक है वो कितनी है? अभी हाल फिलहाल आपकी पीवी सिंधु जी की रैंक जो है ना वो कौन सी है? हाँ, कंपन जो होती है आपकी वाइब्रेशन जो होती है वो कभी भी नहीं आइडेंटिफाई करी जा रही ना।
सेकंड, आपसे मैं 2022 पूछ रही हूँ, आपने ग्रुप डी के पुराने क्वेश्चन पेपर किए होंगे ना, उसमें ये क्वेश्चन आया होगा, उसमें आंसर आपने सेकंड लिख दिया होगा, है ना। यहाँ पे भी आंसर सेकंड ही लिख रहे हो। पहले लिखो तो, दो क्वेश्चन तो देखो क्या है। 2022 की रैंकिंग में आपसे पूछ रही हूँ, 2022 की रैंकिंग में आपसे पूछ रही हूँ, 2022 की रैंकिंग, 2022 में पीवी संधू की जो रैंकिंग है वो सेवंथ है, सेवंथ है। आपसे 2022 की पूछा है ना। At surface of earth where air friction is negligible object fall with the, पृथ्वी की वो सतह जहाँ पे वायु घर्षण जो है वो बिल्कुल नेग्लिजिबल होता है, नकारात्मक होता है, नकारात्मक तो नहीं बोलेंगे, मतलब नेग्लिजिबल होता है, वो वस्तु कैसे गिरती है, मतलब उसकी एक्सेलरेशन जो है वो समान रहेगी, स्पीड समान रहेगी, एक्सेलरेशन अलग होगी या वेलोसिटी अलग होगी। आपने बर्म्यूडा ट्रायंगल पढ़ा है ना, बर्म्यूडा ट्रायंगल, तो बर्म्यूडा ट्रायंगल से भी ऐसा ही कुछ जो है ना वो आपका रिलेट करता है। मतलब कहा जाता है कि बर्म्यूडा ट्रायंगल में कोई भी प्लेन जो है वो टिकता नहीं है, मतलब कोई भी प्लेन जो है वो आपका यहाँ पे आ, उसको क्रॉस नहीं कर सकता। रीजन क्योंकि भाई या तो वहाँ पे ग्रेविटी बहुत ज़्यादा लो है या ग्रेविटी बहुत ज़्यादा हाई है, तो जिसकी वजह से प्रॉब्लम होती है। यहाँ पे आपको सेम एक्सेलरेशन लिखना पड़ेगा, एक्सेलरेशन में चेंज नहीं आएगा अगर फ्रिक्शन नेग्लिजिबल है। How much current will an electric bulb draw from 220 watt source if there is a resistance of the bulb filament as to 500 ohm? 500 ओम लग रहे हैं, मतलब रेजिस्टेंस लग रहे हैं, 220 जो है वो वोल्ट है, वोल्टेज है, तो आपका करंट जो है ना वो कितना तो आपका पास होने वाला है, कितना करंट जो है वो पास होगा, निकालिए सारे लोग। पहली बात तो ये आंसर कभी भी आपका आ, इन तीनों में से एक भी आ ही नहीं सकता। क्यों नहीं आ सकता? आपको यहाँ पे करंट पूछा है, V is equal to R into I होता है, होता है ना। जब आपसे करंट पूछा है, वोल्टेज आपको दिया है और रेजिस्टेंस भी दिया है, तो I is equal to V upon R होगा। V की वैल्यू आपकी कम है और R की वैल्यू जो है वो आपकी ज्यादा है, मतलब V अपॉन में मैंने R कर दिया है यहाँ पे, रेजिस्टेंस 500 ओम, नहीं नहीं इसमें तो हो जाएगा ना, हाँ ये वैल्यू है आपकी, ये है कि नहीं है, ऊपर वैल्यू छोटी है नीचे वैल्यू बड़ी है, तो कभी भी आंसर आपका इन तीनों में तो आएगा ही नहीं, है ना। आपका आंसर हमेशा यही रहेगा, 0.44 करके याद रखिए एम्पियर। थोड़ा सा लॉजिक यहाँ पे है ना, सारे आंसर जो है वो ऐसे हैं ही नहीं कि आप उनको दे पाओगे, तो 0.44 करके याद रखिए। In which part of Indian constitution the fundamental duties are enshrined? भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्यों को निहित किया जाता है?
ग्रुप डी अगर क्वालिफाई करना है, है ना, 25 और 20 मैं दोनों मार्क्स ऐड कर लेती हूँ, टोटल 45 क्वेश्चन में से कम से कम बयालीस के आसपास ना आपको टिकना पड़ेगा। मतलब आप अगर 36 37 लेके आए तो आप लोगों के लिए दिक्कत हो जाएगी। मिनिमम मैं आपको बता देती हूँ, ग्रुप डी की मेरिट लिस्ट में आने के लिए कम से कम आपको 38 मार्क्स लाने पड़ेंगे प्लस लेवल के साथ। इस लेवल के साथ नहीं, इसके साथ तो मेरे ख्याल बहुत सारे बच्चे 40 41 मार्क्स ले आए होंगे। अगर इस साल का 2022 का ग्रुप डी का एग्जाम क्वालिफाई करना है, मतलब अभी भी जो भी आपका ग्रुप डी का पेपर जब भी होगा क्वालिफाई करना है, तो मिनिमम 38 और 48 मैं एक्सपेक्ट करती हूँ कि आप लोगों के होने चाहिए, तभी आपके जो मार्क्स है ना वो आएंगे। तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है, हमारे फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो कौन से पार्ट में लिखे हुए हैं, तो फोर्थ का ए लिख दीजिए, ठीक है, फोर्थ का ए। ये मैं ग्रुप डी की बात कर रही हूँ आपसे, ग्रुप डी के अंदर। और एनटीपीसी के अंदर यही आपके 50 की अगर मैं आपसे बात करूँ, 50 की बात करूँ, तो वहां पे भी मैं आपको 42 43 ही बोलूंगी। ग्रुप डी में कंपटीशन आपका ज़्यादा होगा, उसके मार्क्स थोड़े से ज़्यादा आएंगे क्योंकि लेवल के अलावा बच्चे बहुत साल से तैयारी कर रहे हैं। सेम फॉर वैसे तो एनटीपीसी, लेकिन एनटीपीसी का पेपर हल्का सा टफ आ सकता है then group D. Group D कितना भी टफ आएगा पर इतना टफ नहीं आएगा कि वो आपके तीन साल के जो तैयारी है ना उसको बीट कर पाए। सो, कितने मार्क्स आप लोगों के टोटल आए हैं, है ना, आ, आपके कितने जो है ना मार्क्स आपके आए हैं ये मुझे बताइएगा। सेवन थर्टी नहीं कर रहे, फोर्टी फाइव ऑलरेडी हो चुके हैं। उसको शुरू करते करते अगर मैं अभी भी रोकूंगी ना क्लास, उसके बाद आपकी क्लास को शुरू भी करूंगी तो भी वो कम से कम सात पचास के बाद ही हो पाएगी। तो यहाँ पे मैं आपको साइंस का टेस्ट जो एज इट इज आपका चल रहा था वही कराऊंगी, उसकी आप टेंशन ना लो। ग्रुप डी के लिए भले से ही मुझे अलग से आपके पीवाईक्यू कराने पड़े, हालांकि सारे के सारे ग्रुप डी के पीवाईक्यू आपको ऐप के ऊपर मिल जाएंगे, तो उसकी तो आप टेंशन ही मत लेना। आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि ऐप के ऊपर हमारा पहला फुल लाइव टेस्ट जो है वो होने जा रहा है। वैसे आपके डेली के मॉक टेस्ट जो अपडेट होते हैं उसके फुल लाइव टेस्ट होते हैं, लाइव ही होते हैं, लेकिन इस बार ऐसे हो रहा है कि पूरा सिलेबस को कवर करते हुए, इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज वगैरह के टॉपिक को कवर करते हुए 120 क्वेश्चन, 120 मार्क्स और 90 मिनट में आपका एक ntpc cbt 2 और ग्रुप डी वाले बच्चे जो हैं उसको भी देंगे। मतलब ये फ्री लाइव टेस्ट है आपका, तो एटलीस्ट आप इसको अटेम्प्ट जरूर करिए, देखिए जरूर कि क्या आपकी सिचुएशन है यहाँ पे। 30 अप्रैल को 10 बजे ये टेस्ट जो है वो लाइव हो जाएगा और पूरा एक दिन जो है ना ये टेस्ट लाइव रहेगा। जब जिस टाइम ये खत्म होना होगा, मतलब 10 ए एम नेक्स्ट डे एक तारीख को जब ये खत्म होगा तब आपका रिजल्ट आएगा। तो लेट्स सी यहाँ पे कितना बच्चों का रिजल्ट आता है, मतलब कौन जो है वो टॉप फाइव में आते हैं, पूरी लिस्ट आएगी मेरे पास, तो मुझे ये देखना रहेगा कि कौन टॉप फाइव में आते हैं, जिनके नाम मुझे सीधा सीधा बताए जाएंगे। और कुछ ना कुछ आप लोगों के लिए जो भी बच्चे टॉप फाइव में आएंगे उनके लिए हम कुछ तो कुछ गिफ्ट जो है वो रखेंगे। और उसके अलावा एनटीपीसी टेस्ट सीरीज के अंदर आपके 20 मॉक टेस्ट जो है वो अभी हैं और इनको अभी बढ़ा दिया जाएगा।
इस हफ्ते तक और बढ़ा दिया जाएगा। सीबीटी टू के दस मॉक टेस्ट आपके प्रीवियस ईयर पेपर में रिलेटेड है। जनरल अवेयरनेस के सेक्शन वाइज जो है वो 54 सेक्शनल जो आ, आपके क्विज जो एमसीक्यूज हैं वो अवेलेबल हैं। साथ में तीन सेक्शनल टेस्ट आप लोगों के लिए 900 क्वेश्चन की सीरीज जो है वो भी अपडेटेड है और बहत्तर सेक्शनल जो है वो आपके जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग से रिलेटेड है। तो अगर आपको ऐसा देखना है, आप पहले 120 नंबर का टेस्ट दो, फिर देखो कि मेरे किस 120 में से कितने नंबर आए हैं, फिर अलग अलग टेस्ट दो और देखो कि किस सेक्शन में आपके मार्क्स जो है वो कम आ रहे हैं। तो एक बार ये पूरा जो है वो रिवाइज करिएगा। सेम पार्ट जो है ना वो याद रखिए कि सेम पार्ट आपका दो ग्रुप डी के लिए भी किया जा रहा है, तो मैं आपको ग्रुप डी की भी पूरी इंफॉर्मेशन दे दूंगी। यहाँ पे ये वाला टेस्ट सबको करना है, चाहे आप ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं चाहे एनटीपीसी की, ये सबके लिए कॉमन है। तो तीस अप्रैल को आके आपको ये टेस्ट देना है। सुबह सात बजे वाली क्लास आपकी कल से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की क्लास है, वो आपको जरूर से अटेंड करनी है। कल से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एकदम शानदार, राइट। और सिस्टम वाला पार्ट जो है वो कल करेंगे, क्योंकि आज तो साउंड वगैरह गड़बड़ा गया। कल से कोशिश की जाएगी कि आपकी क्लास पूरी एज इट इज जाए। अगर अभी तक आपने ऐप डाउनलोड नहीं किया तो ऐप डाउनलोड कर लीजिए। Group D, NTPC, railway exam, सारी ऐप जो है वो आपको मिल जाएंगी। आप फटाफट से ऊपर एक लिंक दिया हुआ है, उस लिंक को जरा चेक करिए। आपको लिंक में दो लिंक दिए जा रहे हैं, टेलीग्राम का भी, ऐप लिंक का भी। तो आप जो है ना बढ़िया तरीके से OTS अड्डा की जो टेलीग्राम चैनल है वो भी ऐड कर लो। इसमें मेरी टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो भी दिया गया है और साथ में दिया गया है ऐप का लिंक। ऐप डाउनलोड कर लो, टेलीग्राम पे जुड़ जाओ। इस क्लास की जो पीडीएफ है वो अगले दस मिनट के साथ आपके टेलीग्राम ऐप पे आ जाएगी। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि और वीडियोस जो है वो आप मेरे साथ इसी तरीके की देख सको। कल छह बजे आपका साइंस का ही टेस्ट है, ठीक है। ग्रुप डी का टेस्ट मैं आप लोगों के लिए बीच बीच में कराते रहूंगी, सैटरडे स्पेशल में कर लेंगे। और कल जो है वो साइंस का ही टेस्ट करें ताकि साइंस का भी क्वेश्चन आपके बराबर जो है वो जाने चाहिए। आप बताइए किसी को कोई दिक्कत? वाह भी वाह, लैपटॉप गिफ्ट में दे दे। अभी हमें लैपटॉप मिलना नहीं है यहाँ पे, अभी चैनल शुरू किया है, थोड़ी सी तो फाइनेंशियल प्रॉब्लम समझा करो। गिफ्ट का मतलब यही थोड़ी होता है कि लैपटॉप ही दिया जाए, गिफ्ट का मतलब तो ये भी होता है ना कि छोटा सा भी कोई गिफ्ट दिया जाए। नहीं नहीं, दो आईडी वाले देखिए इतना अच्छे तो, तो हम ऐप बना लिए कि दो आईडी और ये सारी चीजें जो है वो डिटेक्ट हो ही जाएंगी। तो यहाँ पे कोई बात नहीं, आप बस टेस्ट दो। मेनली जो है ना वो आपका टेस्ट दो आप। हाँ जी, पूना पैक्ट पे आपकी वीडियो आ जाएगी। मुझे थोड़े से फैक्ट और जानने चाहिए यहाँ पे मुझे, ताकि मैं आपको अच्छे से बता सकूं। आपकी किसी भी तरीके की भ्रांति जो है ना वो पूरी यहाँ पे मैं ख़त्म कर सकूं। तो पूना पैक्ट पे आपकी एक वीडियो जो है वो अपडेट हो जाएगी कल तक। आप एक बार सारा रिवाइज भी कर लीजिएगा और ज़रूर से पूना पैक्ट जो है वो देख लीजिएगा। सिटीज़ आपकी ntpc cbt 2 की जो है वो डिक्लेयर कर दी गई हैं, तो आप लोग जो NTPC, ntpc cbt 2 के किसी भी लेवल को क्वालिफाई किए हैं तो पहले दो लेवल के लिए टेस्ट जो है वो 9 मई और 10 मई को होने लग रहा है। 9 मई की जो सिटीज़ हैं वो आपकी डिक्लेयर कर दी गई हैं ताकि आप उनके लिए रिजर्वेशन जो है वो करा सकें। वेस्ट बंगाल से आगरा जाना है तो आपको रिजर्वेशन करानी पड़ेगी। उसके अलावा आप किसी भी स्टेट से दूसरी स्टेट में जा रहे हैं, वाराणसी से आप आंध्र प्रदेश जा रहे हैं तो आपको टिकट्स जो है वो बुक करानी होंगी, तो आपको उसी के लिए जो है वो सिटीज़ जो है वो आपकी डिक्लेयर कर दी गई हैं। तो आप बता दीजिए यहाँ पे आ, कि कैसे आपकी सिटीज़ जो है वो कहाँ पे हैं, उसके हिसाब से टिकट बुक करा लीजिए, सेंटर चेक कर लीजिए ताकि मेंटली अपने आप को जो है वो आप प्रिपेयर कर पाओ कि भाई दूर जाके हमें टेस्ट देना है। तारीख 9 और 10 मई है तो आप उससे पहले अपनी बुकिंग जो है वो करा लीजिएगा, ठीक है। चलिए टॉपिक वाइज जो है ना वो भी मैं आपका जीके जो है वो करा दूंगी, उसका टेंशन नहीं लीजिए। टेस्ट आपका 30 अप्रैल को होगा, 10 बजे शुरू होगा, ठीक है। टेस्ट आपका 30 अप्रैल को होगा। आ, अच्छा, कितने सब्सक्राइबर हो गए हैं OTSAdda में, तो ये तो सीक्रेट रहेगा, मैं आपको खुद से बताऊंगी किसी दिन ना, लेके यहाँ पे खुद से डाटा मैं आपको दूंगी, कोई दिक्कत नहीं है। अब तक हमारे व्यूज़ बहुत अच्छे हो गए हैं, 1 मिलियन व्यूज़ जो है वो हमने कंप्लीट कर लिए हैं और वो हमने आज ही किए हैं। तो आज हमारे 1 मिलियन व्यूज़ जो हैं वो कंप्लीट हो गए हैं हमारे इस चैनल के ऊपर। तो आज ही यही न्यूज़ अभी आपकी क्लास के बीच में ही आई है, तो 1 million views we have already completed on our channel, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है हमारे लिए। अब आगे जो है कितने सब्सक्राइबर्स हैं क्या है वो मैं आपको क्लास में बताऊंगी, ठीक है। चलिए, thank you so much. Cities वगैरह एनटीपीसी के लिए चेक कर लीजिए, सीजीएल का जो रिजल्ट वगैरह है उससे भी अपडेटेड अपनी लेते रहिए। And thank you so much for joining me. कल आपकी वापस 7 बजे सुबह क्लास है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की जो है वो होने वाली है, तो मैं आपको कल सुबह 7 बजे मिलती हूँ। आप आराम से तब तक रिवाइज करिए। मैं पीडीएफ अभी 10 मिनट में अपडेट कर दे रही हूँ, तो पीडीएफ आपकी ऐप पे भी अपडेट होगी, दोनों टेलीग्राम चैनल पे भी अपडेट होगी, तो आप जहाँ भी जुड़े हैं ना आपको पीडीएफ तो मिल ही जाएगी, तो पीडीएफ का कोई टेंशन आपको लेना नहीं है। तो।